चलेगा तो स्वागत है आप सभी का साइंस और टेक के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म के ऊपर। कल हमने मिनरल्स के ऊपर यहाँ पे ecological factors को छोड़ा था, आज हम मिनरल्स के आगे कवर करना शुरू करेंगे ecological factor. ये जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ ये वनडे और पीएससी दोनों के लिए बहुत बहुत काम की है, तो इसको आप बहुत फोकस करके आप देखिएगा और साथ में आपके शॉर्ट नोट्स भी आप बनाते जाइएगा। इसका जो आपको मिलने वाला है टेलीग्राम के ऊपर, तो अंकित सर पीडब्ल्यू, ये टेलीग्राम जो आईडी है, ये ऑफिशियल पीडब्ल्यू की टेलीग्राम आईडी है, वहां पर भी मैं इसका पीडीएफ यहां पर सेंड कर दूंगा, वहां पे आपको आसानी से पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा। तो चलिएगा करते हैं शुरू का शुरुआत ecological factors. तो कल ध्यान दीजिएगा, कल मैं प्लांट मिनरल के बारे में आपको बता रहा था, पादप खनिज के बारे में कल मैं आपके साथ चर्चा कर रहा था। तो कल चर्चा हो चुकी थी, तो मैंने आपको बता दिए थे लघु मात्रिक खनिज कैसे याद करने हैं। तो मैंने आपको याद कराया था फेको मंज, फेको मंजन बीकल मुनि से लघु मात्रिक खनिज आप याद कर यहाँ पे सकते हैं, और दीर्घ मात्रिक के ऊपर चर्चा हम कर रहे थे, ठीक है। तो अपनी कहानी आज यहां से शुरू होनी थी, ठीक है। जिसके पहले जिसने पुराने लेक्चर्स ना देखे हों तो पहले पुराने लेक्चर्स वीडियो आप देखिएगा, तब आप लिंक में आप जुड़ पाएंगे, क्योंकि एनवायरनमेंट का ये आठवां नंबर का लेक्चर है, है ना। तो ये एनवायरनमेंट प्री प्लस मेंस दोनों को मैं लेकर यहां पर चल रहा हूं, तो यहां पर प्री से भी ढेर सारे क्वेश्चंस यहां पर बनते हैं। अब बात करते हैं, एक एक करके करते हैं चर्चा। तो बात करते हैं, पहला आपको दिखाई दे रहा होगा carbon, hydrogen, oxygen plus calcium. ये क्या काम करता है? तो ये किसी भी पौधे में ये कोशिका भित्तीय सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को बनाने का काम करता है। तो पीटी में एक बार क्वेश्चन यहां से बना हुआ है। फिर हमने बोला एनपीएस क्या है? तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर। तो ये क्या काम करते हैं? ये किसी भी पौधे में एमाइनो एसिड, और इसी एमाइनो एसिड से ही क्या बनता है? प्रोटीन बनता है, ये हमें पता है। इसी एमिनो से बन, अम्ल से बनता है क्या? प्रोटीन, ठीक है। ये भी हम यहां पर कल देख चुके थे। अब बात हमें यहां से करनी थी मैग्नीशियम से। ये जो प्लांट मिनरल वाला पोर्शन जो आपको दिखाई दे रहा है ना, ये देखो आप कौन सा प्लांट मिनरल आप हम भी हम देख रहे हैं, प्लांट मिनरल्स। यहां से मेंस में तो खास क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं, मेंस में तो क्वेश्चन नहीं बनते हैं, हाँ मगर प्री में जरूर क्वेश्चन बनते हैं। यहां से जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे किसमें? प्री में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मेंस में यहां से क्वेश्चन नहीं बनते हैं, ठीक है। जो प्लांट मिनरल वाला पोर्शन जो है ना, पादप खनिज, तो पौधे में कौन-कौन से खनिज होते हैं, तो पीटी में आपके ढेर सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे, मगर मेंस में यहां से क्वेश्चन नहीं बनते हैं। अब चूंकि मैं प्री प्लस मेंस बता रहा हूं आपको कम से कम एनवायरनमेंट का, तो मैंने ऊपर लिख ही दिया कि पादप खनिज, इसमें केवल क्वेश्चन बनेंगे आपकी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के क्वेश्चन यहां से बनेंगे, मेंस के कोई भी क्वेश्चन यहां से नहीं बनेंगे। चलो तो पहला हमने बात किया मैग्नीशियम का यूज कहां पे करते हैं पौधे, तो बहुत बहुत आईएमपी प्री में दो बार पूछा है, अलग अलग एग्जाम ने पूछा है। तो क्लोरोफिल का जो निर्माण होता है वहां पर क्या जरूरी होता है? मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम यदि कम हो जाए तो क्या होता है? प्री मैच्योर लीफ फॉल होता है, मतलब पत्तियों का क्या होता है? गिरना, मतलब प्री मैच्योर, पत्तियां मैच्योर नहीं हुई हैं उसके बावजूद क्या हो जाती पत्तियां गिरने लगती हैं। तो प्री मैच्योर लीफ फॉल हमें देखने को मिलता है किसमें? ओल्ड लीफ में, पुरानी पत्तियों में। कल इसके बारे में मैंने आपके साथ चर्चा भी की थी। देखो मार्जिनल नेक्रोसिस ये क्या कहलाता है? तो आपने कभी पत्ती को बहुत गौर से देखा हो तो पत्ती को आप गौर से आप देखेंगे तो मार्जिनल नेक्रोसिस आपको समझ में आएगी। मार्जिनल का मतलब होता है किनारा। तो देखो पत्ती की ये जो किनारे वाले भाग जो है, ये देखो दिखाई दे रहा है, ये ये वाला भाग क्या होगा? नेक्रोसिस यहां पर होगी। सर नेक्रोसिस का मतलब क्या कहलाता है? नेक्रोसिस का मतलब होता है डेडनिंग ऑफ टिश्यूज, ऊतकों का क्या हो जाना? मर जाना। तो पत्तियों के किनारे किनारे की पत्तियां कैसी, ये पीली पड़ने लगेंगी, वहां ऊतक क्या होने लगेंगे? मरने लगेंगे। किसकी कमी से? मैग्नीशियम की कमी से। केवल और केवल इस पोर्शन से प्री में क्वेश्चन यहां पर बंदे, इसलिए मैंने हेडिंग ऊपर लिख भी दी है। इसके अलावा मैग्नीशियम क्या काम करता है? तो मैग्नीशियम देखो लगा सिंथेसिस ऑफ राइबोसोम, आरएनए और डीएनए, मतलब राइबोसोम के निर्माण के लिए और आरएनए और डीएनए के निर्माण निर्माण के लिए क्या जरूरी है? मैग्नीशियम आवश्यक है। तो पहला खनिज था कौन सा? मैग्नीशियम, जिसके बारे में हमने जानकारी लिखी। जो स्टार लगाया हुआ है ये सीधे क्वेश्चन पीटी में बने हुए हैं। दूसरा देखो खनिज मैं यहां पे आपको बता रहा हूं, देखो दूसरा खनिज कहलाता हमारा कौन सा? Calcium. Sir calcium, sorry calcium बोलो, पोटेशियम। देखो पोटेशियम दूसरा खनिज। तो हमने बोला cambium ring activity, cambium ring की सक्रियता के लिए। सर ये कौन सी नई बला आ गई? Cambium ring. कभी आप टिम्बर वाले के पास आप गए हो, लकड़ी वाले के पास आप गए हो, जहां पे लकड़ी आ, कटती है, तो वहां पे यदि आप जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा, या लकड़ी कटी हुई आपने गौर से यदि देखी हो, तो लकड़ी कटी हुई यदि आपने गौर से देखी होगी तो आपको कुछ ऐसे छल्ले से उसमें दिखाई देते हैं। बहुत गौर से देखी होगी तो ही पता होगा, अदरवाइज तो आपको पता नहीं होगा। लकड़ी कटी हुई अब आप देखोगे तो यहां पे कुछ आपको छल्ले ऐसे ये दिखाई देते हैं। इन छल्लों को ही बोला जाता है क्या? इन छल्लों को ही बोला जाता कैम्बियम रिंग।
कैम्बियम रिंग बोल देते हैं या बोल देते हैं इसे ही एनुअल रिंग भी इसे कहा जाता है। हिंदी वाले से बोलते हैं वार्षिक वलय। यदि आपने बॉटनी थोड़ी बहुत आपने पढ़ी है तो आपको पता होगा ये कैम्बियम रिंग क्या कहलाता है। हर बसंत के सीजन में एक रिंग बढ़ जाता है, तो ये कहलाता है सेकेंडरी ग्रोथ का होना। तो पौधे में दो प्रकार की ग्रोथ पाई जाती है। जब पौधे की ऊंचाई बढ़ती है तो इसे हम बोलते हैं प्राइमरी, हम कहते हैं इसे क्या, प्राइमरी ग्रोथ कहा जाता है। जब पौधे की मोटाई बढ़ती है इसे हम बोलते हैं द्वितीयक वृद्धि या सेकेंडरी ग्रोथ हम इसे कहते हैं। तो हर बसंत में एक रिंग यहां पर बढ़ जाता है। तो हम बोलते हैं ना कि भाई हमें मान लो आपने देखा हो कोई पेड़ किसी ने जंगल में चोरी से काटा है, तो हम उसकी एज का पता कैसे लगाते हैं? तो हम क्या काम करते हैं, हम उसकी जो रिंग जो होते हैं उनको गिनकर लगभग हम पता लगा लेते हैं कि कितने साल पुराना पेड़ होगा, क्योंकि मैच्योर होने पर हर बसंत में एक रिंग क्या हो जाती है, यहां पर बढ़ जाती है। इसका अध्ययन के एक साइंस भी उसको बोलते हैं डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहा जाता है। मैं लिख देता हूं यहां पर डेंड्रोक्रोनोलॉजी क्या कहलाती है कि जो एनुअल रिंग जो है या वार्षिक वलय जो है इनको गिनकर पौधे की उम्र का पता करना। तो जो कैम्बियम रिंग की सक्रियता के लिए क्या जरूरी होता है, यहां पर जरूरी होता है पोटेशियम आवश्यक होता है। हाँ जी, सर्कल गिन के हम बता देते हैं ये कितना पुराना है। चलो, सो बहुत बहुत काम का। दूसरा देखो पोटेशियम का यूज कहां पर होता है, देखो स्टोमेटल ओपनिंग एंड क्लोजिंग, पत्तियों में जो छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं इन छिद्रों को बोला जाता है क्या, स्टोमेटा, या हिंदी वाले से बोलते हैं रंध्र। जो रंध्र जो होते हैं, रंध्रों के खुल, अ, खुलने और बंद होने के लिए क्या जरूरी होता है, यहां पर पोटेशियम आवश्यक होता है। इसके अलावा कहां पर होता है, यदि पोटेशियम की कमी पौधे में हो जाएगी तो पौधे का जो कोशिका विभाजन है ये डिले हो जाता है, ये देरी से यहां पर होता है। तो सारे क्वेश्चन पीटी प्री के लिए बहुत बहुत काम के हैं। <clears throat> यहां से मेंस में आपका कोई भी लेना देना नहीं है। हाँ, मगर आप समझ लीजिएगा, मान लो कभी कुछ पूछा तो आपसे बन जाए। अगली अपन बात करते हैं, अगला खनिज है कौन सा, मैग्नीज। ये आपको दिखाई दे रहा होगा, देखो आप, अगला खनिज कौन सा है? ये है मैग्नीज। तो metabolic activity of chlorophyll synthesis, उपापचयी क्रियाएं और किसके लिए जरूरी है? क्लोरोफिल के निर्माण के लिए भी मैग्नीज जरूरी है। सबसे ज्यादा आवश्यक होता किसका? मैग्नीशियम का। फिर आ जाता कौन? मैग्नीज भी यहां पर आ जाता है। इसके अलावा हमने क्या बोला? मेटाबॉलिक एक्टिविटी, देखो क्या लिखा है, उपापचयी क्रियाएं। देखो सर, ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी क्या कहलाती है? जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है ये दो रिएक्शन से मिलकर बनी हुई होती है। पहला कहलाता है एनाबॉलिक और दूसरा कहलाता है कैटाबॉलिक। हिंदी में से बोलते उपचय और इसे कहा जाता है अपचय। उपचय का मतलब होता है फॉर्मेशन समथिंग न्यू, कुछ नया बनना, और अपचय का मतलब होता है ब्रेकडाउन, टूटना। तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी या उपापचयी क्रियाएं क्या होती हैं? इसका मतलब यहां पर यह होता है कि शरीर के अंदर कुछ नया बनना और टूटना। फॉर एग्जाम्पल हम यदि बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं किसी छोटे बच्चे की, हम यदि बात करते हैं तो कोई बच्चा क्या है, अभी छोटा है, तो अब छोटा बच्चा है तो हम क्या बोलते हैं कि सर इसकी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है, इसकी जो उपापचयी क्रियाएं हैं, ये काफी क्या है, ज्यादा है। इसके हर कपड़े और जूते हर छह महीने में सर छोटे पड़ रहे हैं। मैंने बोला क्यों पड़ रहे हैं, तो आपने बोला कि सर इसके अंदर जो रिएक्शन हो रही है ना, मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो हो रही, उपापचयी क्रियाएं जो हो रही, ये काफी तेज हैं। मतलब इसके अंदर कोशिकाएं लगातार बन रही हैं और पुरानी कोशिकाएं लगातार टूट रही हैं। जब कुछ नया, जब कुछ नया बनेगा तो इसे बोला जाता है क्या, एनाबॉलिक रिएक्शन कहा जाता है। और जब पुराना जो टूट जाता है उसे बोलते हैं क्या, इसे कहा जाता है कैटाबॉलिक रिएक्शन कहा जाता है। तो एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक रिएक्शन को एक साथ हम क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिक रिएक्शन या उपापचयी क्रियाएं भी इसे कहा जाता है। अब मैंगनीज की कमी से कुछ रोग होते हैं। रोग कौन से होते हैं, तो पहले रोग का नाम लिखा है मार्स स्पॉट ऑफ पी। मटर में स्पॉट यहां पर बनने लगते हैं, तो इसका मतलब ये होता है, हम देख के समझ जाते हैं कि इसमें क्या है, मैंगनीज की कमी है। ये सारे क्वेश्चन प्री में पूछे जाते हैं। सो पहला रोग आप इसको याद करके चलेगा।
अगला स्पिनिच येलो, स्पिनिच का मतलब होता है पालक। तो पालक यदि समय से पहले, एक समय के बाद तो पीली होगी भाई, यदि समय के पहले यदि पीली हो रही है तो एक रोग हो सकता है, इसमें हो सकता है मैग्नीज की कमी हो जाए। क्यों? क्योंकि मैग्नीज का उपयोग कहां पर होता है? क्लोरोफिल सिंथेसिस के लिए होता है, जिसकी वजह से पत्तियां हरी होंगी। अब मैग्नीज नहीं है तो पत्तियां हल्की सी पीली पड़ने लगती है, तो रोग का नाम क्या दे दिया? रोग का नाम दे दिया स्पेनिश येलो। तीसरे रोग को आप छोड़ सकते हो, ये खास काम का तो नहीं है, इसे हम छोड़ देते हैं। बस दो रोग ही हमारे काम के। तो ये है क्या? ये है मैग्नीज। अगला देखो, अगला आपको दिखाई दे रहा मोलिब्डेनम। मोलिब्डेनम दिखाई दे रहा आपको, मोलिब्डेनम। तो पहला नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए क्या जरूरी है भाई साहब? ये जरूरी है मोलिब्डेनम, इसको हमें याद रखना है, ये पूछा भी गया है एग्जाम में। Required for root nodule, module नहीं है ये, नो है, एन है ये, है ना। Required for root nodule N. जड़ों में क्या गांठों के निर्माण के लिए। आ रही बात समझ में? गांठें मतलब क्यों? क्योंकि हमें पता है जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जो बैक्टीरिया होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? जड़ों की गांठों में पाए जाते हैं। वो क्या काम करते हैं? ये नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देते हैं और पौधा इस नाइट्रेट को आसानी से उपयोग कर लेता है या खींच लेता है, सामान्य भाषा में यदि हम बोलें तो। पौधे ने क्या काम किया? वो राइजोबियम को रहने के लिए जड़ों में क्या दे दी? जगह यहां पर दे दी। आ रही बात समझ में? हाँ जी, हाँ, वो एनाबोलिक अलग कहलाते हैं, निर्माणात्मक उनको बोला जाता है, एनाबोलिक स्टीरॉयड। हाँ यस, ठीक है, चलो इसकी डिसीज आप छोड़ सकते हैं, ये तो डिटेल बॉटनी यहाँ पर हो जाएगी। जो काम की है मैं वही आपको चीजें आपको बता रहा हूं। अगला आप देखो जिंक। अगला खनिज कौन सा? जिंक क्यों जरूरी है? ऑक्सिन हार्मोन, पौधे में एक हार्मोन पाया जाता है, ये कौन सा प्लांट हार्मोन है?
प्लांट हार्मोन कौन सा? ऑक्सिन। उसके निर्माण के लिए क्या जरूरी है? जिंक यहाँ पर क्या है जरूरी, फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सिन हार्मोन। इसके अलावा देखो जिंक की कमी से कौन सा रोग होता है? रोग दिखाई दे रहा खैरा डिसीज ऑफ राइस, ये पूछा गया है, चावल का खैरा रोग है ना, चावल का खैरा रोग, ये आपको दिखाई दे रहा हो तो। चावल का कौन सा रोग? खैरा डिसीज, चावल का खैरा रोग किसकी कमी से? जिंक की कमी से। अगला व्हाइट बड ऑफ मेज, मक्के में कली का कैसा सफेद हो जाती हैं, तो मक्के में सफेद कली रोग, वो भी किसकी कमी से? जिंक की कमी से। अगला रोस्टे डिसीज, ये पौधों में आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे ज्यादा काम का कौन सा है? पहला वाला काम का है, दूसरा वाला कम काम का है। पहला वाला तो कई बार क्वेश्चन यहां पर पूछा भी गया है क्या कि जो चावल का खैरा रोग है, खैरा डिसीज ऑफ राइस, ये किसकी कमी से होता है? तो आप बताएंगे ये जिंक की कमी से क्या हो जाता है, पौधों में खैरा रोग आपको यहां पर देखने को मिलेगा। अगला देखो, अगली हम बात करते हैं, अगला खनिज हमें जो दिखाई दे रहा है ये है कौन सा? हमारा बोरॉन। देखा ये बोरॉन। सो बोरॉन का यूज कहां पर होता है? तो फॉर्मेशन ऑफ पोलन ग्रेन, परागकण जो होते हैं उनकी जर्मिनेशन के लिए जरूरी होता है, और जो पराग नलिका जो होती है उसके निर्माण के लिए क्या होता है आवश्यक, क्या? बोरॉन यहां पे आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा बात करते हैं बोरॉन की कमी से दो रोग हो जाते हैं, तो brown heart rot of sugar beet, और दूसरा कैबेज और कॉलीफ्लावर में क्या ब्रूइंग हो जाती है या ब्राउनिंग इसे आप बोलते हो। ये ये दोनों रोग जो होते हैं ये किसकी कमी से? बोरॉन की कमी से। या एक और रोग लिखा है इंटरनल कॉर्क ऑफ एप्पल, सेब को यदि आप काटोगे अंदर से वो कैसा दिखाई देगा? अब थोड़ा सा ब्राउन से कलर का दिखाई देगा। तो ये तीनों रोग जो आपको ये दिखाई दे रहे हैं ये किसकी कमी से होते हैं? बोरॉन की कमी से पौधों में होने वाले क्या है ये रोग हैं। हम क्या देख रहे थे? हम देख रहे थे क्लाइमेटिक फैक्टर, यहां पर देख रहे थे हम जलवायु कारक देख रहे थे। तो उसमें अब एक शब्द उसमें और आ जाता है कौन सा? मृदा जल। तो उसमें हमने क्या देखा? पहले मृदा के बारे में देखा, कल जो हम देख रहे थे हमने यहाँ पर सॉइल के बारे में इसमें देखा, हमने सॉइल की प्रोफाइल देखी पूरी, ठीक है, अब सॉइल में होते हैं मिनरल्स हमने देखे तो उनसे कौन कौन से डिसीज होते हैं, कौन कौन से रोग होते हैं। अब हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि जो मिट्टी जो होती है उसमें पानी होता है, ये किस तरीके से ये क्लाइमेट को क्या करता है, मतलब ecological factor में कैसे शामिल है। क्लाइमेटिक फैक्टर मैं बोल रहा हूं, इसको बोलना चाहिए ecological factor, तब ज्यादा सही रहेगा। तो किस तरीके से ये इकोलॉजिकल कारकों को क्या करता है, प्रभावित करता है। तो हम बात कर रहे हैं अब किसमें, मिट्टी में पाए जाने वाले पानी की हम यहां पर बात कर रहे हैं। तो मिट्टी में पाया जाना पानी जो होता है ये चार प्रकार का होता है। सर इस पानी के भी चार प्रकार होते हैं, चार टाइप होते हैं। जी हाँ, जो सॉइल वाटर जो होता है ये भी आपको चार क्लासेस में आपको डिवाइड होता हुआ दिखाई देगा। फर्स्ट कहलाता है कैपिलरी वाटर, सेकंड कहलाता है ग्रेविटेशनल वाटर, फिर कहलाता है हाइड्रोस्कोपिक वाटर और चौथा कहलाता है क्रिस्टलाइन वाटर। तो हमने बोला मिट्टी में जो पानी पाया जाता है चार प्रकार का यहां पर होता है। हाँ धनश्री, मैं टेलीग्राम के ऊपर दे दूंगा क्वेश्चन, है ना, शाम को मैं घर पहुंचूंगा तो सबसे पहले टेलीग्राम के ऊपर मैं क्वेश्चन दे दूंगा, ठीक है। तो मिट्टी में पाया जाना वाला पानी कितने प्रकार का, चार प्रकार का। पहला कैपिलरी वाटर, दूसरा ग्रेविटेशनल वाटर, तीसरा हाइड्रोस्कोपिक वाटर और चौथा क्रिस्टलाइन वाटर। सर यहां से पीटी में क्वेश्चन कैसा बना था? पीटी में क्वेश्चन ऐसा बना था कि इनमें से कौन सा पानी जो होता है पौधे उपयोग करते हैं, प्लांट कौन सा पानी यूज करता है। कमेंट करके बताओ चारों में से कौन सा यूज करते हैं, फिर मैं आपको बता रहा हूं। पौधे कौन सा पानी इसमें से यूज करते हैं, कमेंट करके बताओ, फिर मैं आपको बताता हूं। पौधे कौन सा पानी यूज करते हैं इनमें से बताओ। बहुत बढ़िया, एक ही क्वेश्चन अभी तक पूछा है और लगभग 95% लोग सही आंसर भी दे रहे हैं। पौधे किस पानी का यूज करते हैं? इस पानी का। ये क्वेश्चन पीटी में पूछा भी गया है। तो पौधे किस पानी का उपयोग करते हैं? तो पौधे कैपिलरी वाटर का यूज यहां पर करते हैं। सर ये कौन सा पानी होता है? आप बोले हो कैपिलरी वाटर। तो मिट्टी जो होती है, देखो ये जो कल हम स्ट्रक्चर देखा सॉइल प्रोफाइल, तो मिट्टी में कई बारीक बारीक क्या बनी होती, कैपिलरीज बनी होती हैं। तो पौधे की जड़ें इसी कैपिलरी वाटर का क्या करती हैं, यूज करती हैं अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी के लिए। तो पौधे किस पानी का यूज करते हैं? इसी कैपिलरी वाटर का यूज करते हैं, ठीक है। सर ये ग्रेविटेशनल वाटर क्या कहलाता है? ये आपको काफी गहराई में देखने को मिलेगा। इस पानी को आप अपनी मोटर को लगाकर खींचते हो, ये कहलाता है कौन सा? ग्रेविटेशनल वाटर कहलाता है ये। ये काफी गहराई में पाया जाता है, जहां पत्थर पाए जाते हैं। तो सामान्यतः छोटे पौधों की जड़ें तो यहां तक पहुंच ही नहीं पाती हैं, तो वो हमेशा यूज करते हैं किसका? कैपिलरी वाटर का यूज करते हैं। अगला कहलाता है हाइड्रोस्कोपिक वाटर। हाइड्रोस्कोपिक का मतलब होता है नमी। कभी आपने मिट्टी को खोदा है तो मिट्टी में जो नमी जो होती है, मतलब मिट्टी के मॉलिक्यूल या मिट्टी का जो स्ट्रक्चर जो है ये, इसके ऊपर एक पतली सी फिल्म बनी होती है पानी की, ये कहलाता हाइड्रोस्कोपिक वाटर कहलाता है। सर ये कौन सा कहलाता? क्रिस्टलाइन वाटर। तो ये क्या होता है? जो ढेर सारे मिनरल्स जो होते हैं, मिनरल्स के साथ जो पानी बंधा हुआ रहता है क्रिस्टल के फॉर्म में। कैसे? एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। मैंने बोला C A S O four into half H two O, तो आपने बोला कि सर ये कौन सा? ये तो सर पीओपी है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, कैल्शियम सल्फेट हेमी हाइड्रेट, ये क्रिस्टल कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल के साथ कुछ क्या है? आपने बोला सर कुछ नमी हमें दिखाई दे रही है, ये इसको बोलते क्रिस्टलाइन वाटर कहा जाता है। ढेर सारे एग्जाम्पल इसमें आप ले सकते हो। आप C S O four two H two O ले लो, ये, ये क्या है? ये है आपका जिप्सम। ये क्या है? ये है आपका जिप्सम, आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। तो ये जो पानी है ये साथ में क्रिस्टल के साथ मतलब जुड़ा हुआ है, इसे कहा जाता है क्रिस्टलाइन वाटर। तो इन सब में एक ही क्वेश्चन यहां से बना है कि प्लांट किस वाटर का यूज करते हैं, तो आप बताएंगे कौन से पानी का यूज करते हैं। सो कैपिलरी वाटर का पौधे क्या करते हैं? यूज करते हैं। ठीक है, हाँ जी। चलो अब हमें मिट्टी में क्या मिलते हैं, तो आपने बोला कि सर मिट्टी में मिलते हैं सॉइल ऑर्गेनिज्म। अब मिट्टी ही चल रहा अभी केवल, है ना। अभी हमने मिट्टी में पानी देख लिया, अब मिट्टी में क्या देख रहे हैं, कौन कौन से जीव यहां पर मिलते हैं। तो मिट्टी की यदि अपन जीवों की बात करें तो अर्थवॉर्म मिलता है, यहां पे आपको मिलेगा क्या, केचुआ मिलेगा, यहां पे आपको ढेर सारे माइक्रोब्स मिलेंगे, सूक्ष्म जीवी मिलेंगे, कुछ आपको नेमेटोड मिलेंगे, कुछ आर्थ्रोपोड मिलेंगे। ये सभी के सभी आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। कहां पर? मिट्टी में। हाँ, वो किसी का वही प्रभाव है ये दरअसल। हाँ दीनदयाल, वही प्रभाव है। आपने पढ़ा होगा ना फिजिक्स में, फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा एक शब्द होता ना कैपिलरी एक्शन, केशिकत्व जिसे आप बोलते हो।
केशिकत्व क्या कहलाता है? तो एक बहुत पतले बाल के बराबर पतले, इतनी पतले आकार की यदि एक बारीक आप नली आप लोगे और इसको यदि आप क्या काम करेंगे, यदि इसे कहां पर रखेंगे, यदि इसे किसी लिक्विड में रखोगे तो होता क्या है, लिक्विड जो होता है वो ऊपर की ओर क्या होता है, चढ़ने लगता है। इस प्रभाव को बोला जाता है क्या, केशिकत्व का प्रभाव कहा जाता है, इसी को ही हम कैपिलरी कहा जाता है इसे। ये बहुत बारीक पतले आकार की नली होगी, बहुत कम व्यास वाली होगी, इसको किसी द्रव के ऊपर रखोगे पानी अपने आप ऊपर चढ़ता है, यही कहलाता केशिकत्व कहलाता है। इसी की वजह से दिए में तेल ऊपर चढ़ता है, जाइलम के माध्यम से पौधे पानी को ऊपर खींचते हैं, वो यही इफेक्ट है। तो ये जो कैपिलरी वाटर जो हमने बोला ना, तो मिट्टी में बहुत बारीक बारीक क्या बन जाती हैं, कैपिलरी बन जाती हैं ये। तो पौधे इसी पानी का उपयोग करते हैं। यदि आपने सुना हो, जैसे कभी पानी गिरता है तो पानी गिरने से खेत में क्या जाती है, नमी यहां पर आ जाती है। तो जब पानी गिरने से खेत में जब नमी आ जाती है तो किसान क्या काम करता, खेत में नमी को बरकरार रखने के लिए उसमें प्लाऊ चला देता है। क्यों? अब पानी गिरा तो खेत में नमी आ गई बहुत ज्यादा, तो खेत में ढेर सारी बारीक बारीक क्या बन जाती हैं, कैपिलरी बन जाती हैं, जिनके माध्यम से पानी तेजी के साथ क्या होता है, एवेपोरेट होता है, उड़ता है तेजी के साथ। तो किसान क्या काम कर देता है, इसको मैं प्लाऊ चला देता है, तो जितनी जो कैपिलरी बनी है वो सबकी सब क्या हो जाती हैं, टूट जाती हैं। तो खेत में नमी लंबे समय तक क्या रहेगी, बरकरार बनी रहती है। ठीक है, हाँ जी, नहीं हानि नहीं पहुंचाते, वो फायदा ही पहुंचाते हैं। केंचुए को तो किसान का मित्र भी बोला जाता है, है ना, लिखा है ना, वो देखो लिखा है मृदा को उपजाऊ बनाने में काम करते हैं। देखो केंच लिखा, ये देखो ये लिखा है केंचुए और सांप को किसान का मित्र कहा जाता है। अभी कोई पूछ रहा था, देखो क्योंकि सांप चूहे को खाते हैं तो किसानों को कहीं ना कहीं से लाभ यहां पर होता है। चलो यहां पर ध्यान देखो, अब हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, अब हम चर्चा कर रहे हैं सॉइल रिएक्शन के बारे में, मृदा अभिक्रिया के बारे में हम बात कर रहे हैं। पूरी जानकारी यहां पर लिखिए क्या क्या होता है, जरा गौर से यहां पर देखिएगा, सारी बातें आपको समझ में आएंगी। मृदा जो होती है, मृदा आपको दो प्रकार की आपको देखने को मिलेगी। सर दो प्रकार की मिट्टी, जी हाँ, मृदा जो होती है ये दो प्रकार की होती है। एक हो जाएगी कैसी, एसिडिक सॉइल हो जाएगी, अम्लीय मृदा हो जाएगी, और दूसरी हो जाती बेसिक सॉइल।
तो जो अम्लीय मृदा जो होती, ये तो आप सभी को जानकारी है, तो इसका पीएच कितना होता है भाई साहब? पीएच इसका सात से कम होगा। जो बेसिक सॉइल होगी इसका पीएच क्या होगा भाई? पीएच इसका सात से ज्यादा होगा। अब अगला क्वेश्चन बनता है, पीटी में ही बनते हैं यहाँ पे क्वेश्चन, है ना। उसने बोला कि यदि मान लो मृदा अम्लीय हो गई है तो किस वजह से हो गई है, तो आप बताना कि जो मिट्टी है उसमें क्या हो गई है, H plus ion, या H plus ion को एक नाम और दिया है, इसे बोलते हैं हाइड्रोजन आयन। तो आप बता सकते हैं मिट्टी में क्या H plus ion या हाइड्रोजन आयन की क्या हो गई है, सांद्रता बढ़ गई है, जिसकी वजह से क्या हो गई, मृदा अम्लीय यहां पर हो गई है। अब आपने बोला कि सर ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ध्यान देना। मृदा अम्लीय यदि हो गई है तो सर इसको हम ठीक करने के लिए क्या करें? तो मैंने बोला भाई साहब उसमें क्या डालो आप, लाइम का उपयोग करिएगा, रेमेडी उपचार, चूना आप डालिएगा। चूना यदि आप डालेंगे तो वो मृदी मृदा कैसी हो जाएगी, फिर से न्यूट्रल की ओर चली जाएगी। तो 50 बार क्वेश्चन यहां से बना हुआ है कि अम्लीय मृदा को सही करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, और मेरे ख्याल से ज्योग्राफी में भी आपने ये चीजें पढ़ी हुई होंगी। अब आपने बोला सर मृदा एक होती क्षारीय मृदा होती है, क्षारीय मृदा। अब देखो यहां पे कुछ नाम मैंने यहां पर लिखे हुए हैं। हाँ जी, क्षारीय मृदा जो होती है, दिखाई दे रहा क्षारीय मृदा, पीएच कितना, चार, सात से ज्यादा। इस क्षारीय मृदा को देखो यूपी में बोला जाता है क्या, देखो यूपी में क्षारीय मृदा अलग अलग नाम दिए गए हैं अलग अलग राज्यों में। इसको बोलते हैं रैब सॉइल कहा जाता है या रहला सॉइल कहा जाता है। देखो आप लिखा हुआ है रहला मृदा, या पंजाब में इसी क्षारीय मृदा को बोलते हैं क्या, ठूर सॉइल ही कहा जाता है, ठूर मृदा भी इसे यहां पर कहा जाता है। इसके अलावा बात करते हैं महाराष्ट्र में इसको कहा जाता चौपन कहा जाता है। देखो आप चौपन कहा जाता है। पंजाब में ही इसे कल्लर भी बोल देते हैं, वारा भी बोल देते हैं, दिखाई दे रहा है। ये सभी की सभी क्या है, इसी मृदा के नाम हैं, है ना, किसके, क्षारीय मृदा के नाम। तो अलग अलग राज्यों में क्षारीय मृदा को अलग अलग नाम से जाना जाता है। है कुछ नहीं, है कुछ नहीं, है ना। अम्लीय मृदा पानी से पीएच वैल्यू में क्या होता, पानी ज्यादा गिरता है ना तो लीचिंग की प्रोसेस हो जाती है विपिन, तो H plus ion की मात्रा बढ़ जाती है, इसकी वजह से भी हो जाता है, सौ परसेंट हो जाता है। तो जो क्षारीय मृदा जो होती है, आपने पढ़ा होगा, क्षारीय मृदा को एक नाम और दिया है, जैसे उत्तर भारत में रेगुर मृदा, रेगुर नहीं, इसको बोलते हैं क्या, एक नाम यहां पे लिखा था, ऊसर, उत्तर भारत में इसको एक नाम और बोलते हैं, क्षारीय मृदा को ऊसर मृदा भी कहा जाता है। देखो उत्तर प्रदेश में अपन देखते हैं यहाँ पर रेब सॉइल या रहला सॉइल भी इसे बोलते हैं। पंजाब में इसी क्षारीय मृदा को ठूर मृदा या ठूर सॉइल भी बोलते हैं। पंजाब में ही कल्लर, वारा जैसे शब्द उपयोग यहाँ पर किए जाते हैं, इसी क्षारीय मृदा को ही बोला जाता है। महाराष्ट्र में इस बेसिक या क्षारीय सॉइल को चोपन सॉइल या चोपन मृदा भी यहाँ पर बोलते हैं। ऊसर मृदा भी अपन यूपी में भी अपने यहाँ पर बोलते हैं। ऊसर हो गया, रौब हो गया, रहला हो गया, और बाकी अलग अलग राज्यों ने इसे अलग अलग नामों से पुकारा है। तो हमें तो केवल ये पता होना चाहिए कि क्षारीय यदि मिट्टी हो गई है तो इंग्लिश में बोलते हैं एक ही नाम है, बेसिक सॉइल। क्यों हो गई है? तो हमने बोला भाई साहब जो मिट्टी जो है, मिट्टी में सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट और ये NaOH की अधिकता यहाँ पर हो गई है, जिसकी वजह से मिट्टी कैसी हो गई है, क्षारीय हो गई है। फिर आपने फिर बोला कि सर मिट्टी क्षारीय हो गई है तो इसका इलाज क्या करें, हम कैसे इसको ठीक करें? तो मैंने बोला खेत में क्या डालो आप, जिप्सम डालो। देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये जिप्सम। सर जिप्सम क्या होता है, C A S O four two H two, अभी मैंने बनाया था, इसे कहा जाता है जिप्सम कहा जाता है, इसे जिप्सम कहा जाता है। जिप्सम को डालने से क्षारीय मृदा बहुत हद तक ठीक यहां पर हो जाती है। तो पचासों बार क्वेश्चन पूछा है क्षारीय मृदा को ठीक करने के लिए किसका उपयोग करें, सो आप बताना जिप्सम का उपयोग यहां पर करें। और अम्लीय मृदा को ठीक करने के लिए किसका उपयोग करते हैं, चूने का उपयोग करते हैं। अम्लीय मृदा किसकी वजह से, H plus sign की वजह से। क्षारीय मृदा किसकी वजह से होती है, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट और NaOH की वजह से यहां पर यह मृदा होती है। और उपचार के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, जिप्सम का उपयोग यहां पर करते हैं। आ रही बात समझ में? तो ये सारी बातें बिल्कुल याद रखिएगा, बहुत बहुत काम की। ये सारी बातें आपने ज्योग्राफी में भी आपने यहाँ पर पढ़ी होंगी। लॉजिकल फैक्ट, हमने बोला इसको कौन कौन प्रभावित करता है, हमने बोला स्थल की आकृति प्रभावित करती है, हमने बोला क्लाइमेट भी यहाँ पर इफेक्ट इसे करता है, बात आपको याद आ रहा हो तो मिनरल्स भी इसको प्रभावित कर रहे थे। और चौथा हमने यहाँ पर भाग लिखा था क्या, बायोटिक फैक्टर, बायोटिक फैक्टर, और हिंदी में हमने इसे बोला था क्या, जैव कारक, मतलब जीवित जीव हैं ये भी क्या काम कर रहे हैं, प्रभावित कर रहे हैं। तो इतना वाला भाग देखो ये हमने पूरा का पूरा कर लिया है क्या, अभी वही चल रहा है ecological factor, ये हमने पूरा कवर यहां पर कर लिया है। अब हम चर्चा करने वाले हैं किसके ऊपर, जैव कारकों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, बायोटिक फैक्टर। और आपको पता है क्या बायो का मतलब होता है क्या, लिविंग, बायो का मतलब होता है क्या? लिविंग, या इसे बोला जाता है क्या? जीवित कहा जाता है, ठीक है। तो बायो का मतलब होता है क्या? लिविंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा या जीवित। अब हम बात कर रहे हैं कि जीवित जीव जो होते हैं ये किस तरीके से आ, क्लाइमेट को अफेक्ट यहाँ पर या उसे प्रभावित यहाँ पर करते हैं। तो अब यहाँ पर देखो कुछ यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है बायोटिक फैक्टर्स के बारे में। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि बायोटिक फैक्टर में क्या होते हैं, जीव क्या होते हैं, वो एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, सहयोग से रहते हैं। एक दूसरे का या तो सहयोग करेंगे या दूसरे का सहयोग नहीं करेंगे। तो यही बातें यहाँ पर समझाई जा रही है। तो देखो क्या लिखा है कि जीव जो एक दूसरे के साथ रहते हुए एक दूसरे के जीवन को प्रभावित करते हैं, इन जीवों के द्वारा जैविक कारकों का निर्माण होता है, ठीक है। इस प्रकार के जैविक, इस प्रकार के जैविक पारस्परिक संबंध में दोनों जीवों को या तो हो सकता है लाभ हो सकता है, या एक को लाभ होगा दूसरे को हानि होगी, या दोनों को हानि हो सकती है। इस प्रकार कई संबंध अभी हम यहाँ पर देखने वाले हैं और ये बहुत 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 काम का है, ये मेंस में भी आएगा अब आपका। अब मैं जो आपको यहाँ पर बता रहा हूं तो आपको डिटेल इन्वायरमेंटल बायोलॉजी अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो हमने क्या बोला कि पृथ्वी पर जो जीव या बायोटिक ऑर्गेनिज्म रहते हैं तो ये एक दूसरे के साथ में रहते हैं, तो या तो एक दूसरे को लाभ पहुंचाएंगे पहला, या हो सकता एक को लाभ हो दूसरे को हानि हो, या दोनों को हानि हो सकती है। तो ऐसे कुछ हम अभी संबंध हम यहां पर देखने वाले हैं कि क्या क्या किन किन के बीच में होता है। तो अब यहां पर यही बता रहा, देखो आप पहले पहला संबंध क्या कहलाएगा, पॉजिटिव इंटरेक्शन कहलाएगा। पॉजिटिव इंटरेक्शन का मतलब है कि जहां पर दोनों जीवों को क्या होने वाला भाई, प्रॉफिट होगा, दोनों को क्या होगा, लाभ होगा। दूसरा कहलाता है नेगेटिव इंटरेक्शन, ऋणात्मक पारस्परिक संबंध, जहां दोनों को क्या होने वाली है, हानि। तो या तो दोनों को लाभ हो रहा है, देखो तो यहां यहां पर क्या होगा, हानि होगी। तो किसको हानि होगी, किस आधार पर, इस आधार पर संबंध कई प्रकार के हमें देखने को मिलते हैं। मिला, चलो पहला संबंध हमें मिल चुका है, बहुत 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 काम का, जितना आईएमपी लगे सो उतना आईएमपी लगाना, मेंस में भी काम का है। तो हम पहला क्या देख रहे हैं, देखो धनात्मक पारस्परिक संबंध देख रहे हैं, जहां पर दोनों को क्या होने वाला है, लाभ होने वाला है। तो पहला संबंध हमने क्या देखा, देखो पहला संबंध हमने देखा सिम्बायोसिस, या इसी को बोला जाता है क्या, इसी ही वो बोलते हैं म्यूचुअलिज्म भी इसे ही कहा जाता है, है ना, इसे ही म्यूचुअलिज्म भी कहा जाता है, ठीक है। अस्मिता यहां ध्यान दो, ये सब एनसीईआरटी में मिल जाएगा आपको, यहां ध्यान दो, यहां ध्यान दो।
तो हमने बोला क्या, सहजीवी या म्यूचुअलिज्म क्या कहलाता? तो हमने बोला कि जब दो जीव एक साथ रहें और एक दूसरे को ये प्रॉफिट पहुंचाएं, लाभ पहुंचाएं, ये जो अंतर संबंध है इसे ही बोलते हैं सिम्बायोसिस कहा जाता है, या इसे ही बोलते हैं म्यूचुअलिज्म कहा जाता है। दोनों को क्या होगा यहां पर, लाभ यहां पर होगा। तो पहला संबंध कैसा है, कोई एग्जाम्पल है सर आपके पास? अरे ढेर सारे एग्जाम्पल इसमें दिया है क्या, लो ढेर सारे एग्जाम्पल दिए हैं। तो हमने पहला संबंध क्या देखा, हमने पहला संबंध यहां पर देखा कौन सा, हिंदी में बोलते सह सहोपकारिता या सहजीवन, इंग्लिश में बोलते हैं म्यूचुअलिज्म या सिम्बायोसिस। इसमें हमने क्या सीखा, हमने ये सीखा कि सर यहां पे दोनों लोगों को क्या होगा, प्लस प्लस, दोनों लोगों को यहां पर क्या होने वाला है, लाभ होने वाला है। सर दोनों लोगों को लाभ होगा, कुछ इसके एग्जाम्पल हैं आपके पास क्या सूटेबल? अरे अपने पास भरे पड़े हैं एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल देखो, दिखाई दे रहा है क्या? हाँ दिखाई दे रहा होगा आपको। और भी हैं क्या? हाँ बहुत है। पहला एग्जाम्पल क्या है, तो पहला एग्जाम्पल दिखाई दे रहा हो आपको, ये रहा अपना, ये है हमारा पहला एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल क्या है कि dispersion of fruits and seed by organism. Sir इससे क्या हो रहा है, देखो मैं एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं, मतलब कि जीवों के द्वारा फलों और बीजों का प्रकीर्णन करना। कैसे एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, फल बना, मान लो अमरूद था, अमरूद बढ़िया पेड़ पे लगा हुआ था, एक तोता आया, तोते ने अमरूद को तोड़ा, वो उड़ा के वो ले गया, तो बढ़िया डाल पे बैठ के उसने अमरूद को खाया। अमरूद को तो वो खा रहा था तो उसको लाभ हो गया, मगर पौधे को क्या लाभ हो गया? पौधे को ये लाभ हो गया कि वो तोता जो था वो फल को उड़ा कर ले गया कहीं दूर, और जब फल को दूर कहीं उड़ा कर ले गया तो पौधे को लाभ ये हो गया। मैंने पहले दिन बोला था, कोई भी जीव हो, चाहे एक कोश की है चाहे बहु कोश की है, पृथ्वी पर आया है एकमात्र एम है प्रजनन करना, तो पौधे का तो प्रजनन सफल हो गया ना, कि यहां से बीज चला गया तोते के माध्यम से दूर, या परागकण मधुमक्खी के माध्यम से दूर चले गए। सर मधुमक्खी को क्या फायदा हुआ? उसे भाई साहब शहद बनाने के लिए नेक्टर मिल गया। मधुमक्खी को क्या ये फायदा हो गया? पौधे को क्या फायदा हो गया? उसके पैरों में चिपक कर परागकण और कहीं पहुंचे, उसका तो प्रजनन रिप्रोडक्शन सफल हो गया। पहला एग्जाम्पल आपको दे रहा है। फलों का प्रकीर्णन हो गया या जंतुओं का क्या हो गया परागण, क्योंकि वो जो फल बनाया गया था इतना आकर्षक इसलिए बना था ताकि कोई जीव उसको देखे उसको खाएगा, तो बीज तो वो खाता नहीं है। जैसे बंदर को भी आप दोगे आम तो वो गुठली नहीं खाएगा, आम को ले जाएगा दूर कहीं गुट खाकर फेंक देगा। तो वो यही तो चाह रहा था पौधा कि मेरे इस फल को ले जाकर कहीं दूर छोड़ दो तो कहीं दूर ये प्रजनन कर लेगा, यहाँ पे नया पौधा बन जाएगा।
तीसरा यहाँ पर देखो लिखा है क्या, सहजीवी नाइट्रोजन। देखो नाइट्रोजन फिक्सेशन, ये आप सभी लोगों ने मेरे ख्याल से पढ़ा होगा, है ना। ये क्या कहलाता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन। नाइट्रोजन स्थिरीकरण की जब कभी भी बात होती है, मेरे ख्याल से आप सभी लोगों ने सुना होगा, छोटी क्लास में आपने पढ़ा होगा। क्या राइजोबियम का नाम सभी लोगों ने सुना होगा, और सुना होगा दाल वाली फैमिली, जो लेग्यूमिनेसी फैमिली जो होती है, लेग्यूमिनेसी फैमिली का मतलब होता है जो दाल वाले कुल जो होते हैं, उनके पौधे की जड़ों में आप देखेंगे आप कुछ गांठें पाई जाती हैं। यदि किसी ने बहुत गौर से देखा होगा तो उसको पता होगा, इन गांठों में एक बैक्टीरिया रहता है राइजोबियम। ये क्या काम करता है, ये नाइट्रोजन को परिवर्तित कर देता है किसमें, नाइट्रेट आयन में कन्वर्ट कर देता है। क्योंकि पौधे जो होते हैं जमीन से सीधी नाइट्रोजन का उपयोग नहीं कर पाते हैं, है ना, सीधी नाइट्रोजन का उपयोग नहीं कर पाते हैं। तो ये बैक्टीरिया ने क्या काम किया, ये है एक बैक्टीरिया, इसने क्या काम किया, इसने जमीन में रहकर नाइट्रोजन को किसमें बदल दिया, नाइट्रेट में बदल दिया। तो पौधे को आसानी होगी। तो पौधे ने इस बैक्टीरिया को रहने के लिए यहां पर क्या दे दी, जगह दे दी। तो इसको भी लाभ हो रहा है और ये बैक्टीरिया है इसको भी क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। तो ये एक प्रकार का क्या सिम्बायोसिस है। जैसे अभी चल रहा सोयाबीन का समय चल रहा है, तो कभी सोयाबीन को आप उखाड़ के देखना, उसकी जड़ों में भी आपको गांठें दिखाई दे जाएंगी। या कभी चने का पौधा उखाड़ के देखना, उसकी जड़ों में भी आपको गांठें दिखाई दे जाएंगी। तो ये कहलाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन कहलाता है, ठीक है। हाँ जी, अब क्योंकि नाइट्रोजन फिक्सेशन जरूरी है, क्योंकि ये दाल वाला कुल है, कौन सी लेग्यूमिनेसी फैमिली है, और हमें पता है दाल में क्या होता है, प्रोटीन होता है, और प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है, हमने अभी सीखा है, ये एमिनो एसिड से मिलकर बना हुआ होता है। तो इसका मतलब इसको नाइट्रोजन तो चाहिए ही, ठीक है। अब कई लोगों ने बोला लाइकेन, तो लाइकेन इसका एग्जाम्पल नहीं है सिम्बायोसिस का, लाइकेन दूसरा एग्जाम्पल है। दूसरा प्रकार देखो, हाँ जी लिखा है क्या, लिखा हुआ है माइकोराइजा, ये लिखा है। माइकोराइजा क्या कहलाता, ध्यान से सुनना। माइकोराइजा एक प्रकार का सहजीवी से आप बोल सकते हो, मगर इसको हमने एक अलग से नाम ही दिया है ना, क्या, माइकोराइजा, ठीक है। माइकोराइजा, माइकोराइजा क्या कहलाता है, जब बड़े जो पेड़ जो होते हैं उनके साथ क्या हो जाती है, फंगस साथ में रहे। जो उच्च कुल के पौधे जो होते हैं, जब उच्च कुल के पौधों के साथ कवक साथ में रहती है, तो इस रिलेशनशिप को बोला जाता है क्या, माइकोराइजा कहा जाता है। और बहुत ही उम्दा एग्जाम्पल है किसका, सिम्बायोसिस का, सहजीवी अंतर संबंध का। कुछ अभी एग्जाम्पल वो लाइकेन का दे रहे थे, अभी थोड़ी देर बाद लाइकेन को भी बताता हूं क्या है।
तो अगला एग्जाम्पल क्या है इसका? माइकोराइजा। ये क्या है? सहजीवी अंतर संबंध। जब पौधे और कवक एक साथ रहते हैं तो दोनों को क्या होता है? लाभ होता है। सर लाभ होता क्या है? देखो जो कवक जो होता है ये क्या काम करता है? पौधे की जड़ों के ऊपर उगाता है। तो पौधे की जड़ों पे ऊपर उगाया तो सर कवक को क्या लाभ है? इसको कवक को लाभ ये हो जाता है, इसको उगने के लिए जगह मिल गई। सर पौधे को क्या लाभ होता है? पौधे को ये लाभ हो जाता है कि भाई कवक क्या काम करती, जमीन से पानी को खींचती है, ढेर सारे मिनरल्स को खींचती है, तो पौधे को थोड़ा सा ये सहूलियत हो जाती है। आ रही बात समझ में? तो ये अंतर संबंध कहलाता है सिम्बायोसिस। बात समझ में आई? तो चौथा इसका एग्जाम्पल है कौन सा? माइकोराइजा। तो माइकोराइजा में हमने बोला कि ये दो प्रकार का होता है, पहला होता है एक्टोमाइकोराइजा और दूसरा होता है एंडो। शब्द से ही आप समझ पा रहे होंगे, एक्टो, एक्टो का मतलब होता है बाहर, एंडो का मतलब क्या? अंदर। तो ये कोई पेड़ लगा है तो पेड़ की जड़ें हैं, जब कवक कहां पर उग रही है? जड़ों के ऊपर उग रही है, तो इसे नाम दिया है क्या? एक्टोमाइकोराइजा। जब कवक जड़ों के अंदर, देखो ये अंदर उग रही है ये, इसे बोला है एंडोमाइकोराइजा। काम वही हो रहा है, पौधे की जो अवशोषण दर जो है, एब्जॉर्प्शन रेट जो है, हमने ये बढ़ा दिया है बस, बाकी काम तो पूरा का पूरा का पूरा वही चल रहा है या वही हो रहा है। आ रही बात समझ में? तो ये चौथा एग्जाम्पल है उसका सहजीवी का, जो हम देख रहे थे ना। तो हमने तीन एग्जाम्पल तो यहीं देख लिए थे, ये कहाँ गए? तीन एग्जाम्पल हमने ये देख लिए थे। चौथा एग्जाम्पल हमारे पास कहाँ गया? जल्दी आ भाई, आ, ये रहा चौथा एग्जाम्पल हमारे पास। यह कवक मूल, माइकोराइजा को हिंदी वाले बोलते कवक मूल, मतलब मूल के ऊपर कवक का उगना। चौथा एग्जाम्पल हो गया। ये दो प्रकार के हो गए, एंडो और एक्टो, ठीक है। अब माइकोराइजा के बाद में देखो अगला एग्जाम्पल क्या है इसका? लाइकेन। बहुत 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 काम का, जितना लगे सो उतना एमपी लगाना, प्री में लगाना, मेंस में लगाना, मैं तो कह रहा हूं इंटरव्यू तक में पूछ लेगा तो आपसे। लाइकेन, सर लाइकेन भी किसका एग्जाम्पल है? ये भी सिम्बायोसिस का एग्जाम्पल है। सर लाइकेन में कौन कौन साथ में रहता है, इसके पहले हम कई बार डिस्कशन कर चुके हैं, यदि आपको याद आ रहा हो तो। तो लाइकेन हमने बोला था जब एल्गी और फंगी एक साथ रहते हैं। ध्यान से देखो, शॉर्ट में यहां पर बना देता हूं मैं। लाइकेन में मैंने आपको बताया था कि जब कौन कौन एल्गी और दूसरा फंगी या फंगस, जिसको आप बोलते हो कवक, एक साथ रहते हैं तो इसे कहा जाता है लाइकेन कहा जाता है। जो एल्गी होती है किस कलर की होती है? ये हरे कलर की होती है, ये ग्रीन कलर की होती है। तो ये क्या काम करती है? ये करती है फोटोसिंथेसिस कर लेता है। मगर जो आ, कवक जो होता है, इसको आप बोलते हो ना, बहुत अच्छा एग्जाम्पल दूं, कुकुरमुत्ता सफेद से रंग का होता है, तो यहां पर ये किसी भी प्रकार का क्लोरोफिल इसमें नहीं पाया जाता है, तो अपना भोजन खुद से नहीं बना पाता। ये सेप्रोफाइटिक होते हैं, ये मृतोपजीवी होते हैं, मृत सले, सड़े गले पदार्थों के ऊपर ये ग्रो होते हैं, उन्हीं के ऊपर क्या होते हैं, ये उगते हैं। तो होता क्या है, ये इसको भोजन बना के दे देता है, ये इसको ढेर सारे एमिनो अम्ल बना के दे देता है, इसका भी फायदा, इसका भी फायदा, इसी को हमने किसमें रख दिया, लाइकेन में। हमने इसके पहले लाइकेन के बारे में मैंने पूरी जानकारी बताई थी, शब्द थियोफ्रास्टस ने दिया था, सारी जानकारी मैंने आपको पहले बता दी थी। लाइकेन कहां पर मिलेगा? बार्क ऑफ ट्री, पेड़ पौधों की छाल पर, और वहां मिलेगा जहां पर एनवायरनमेंट होगा ह्यूमिड, थोड़ी नमी होनी चाहिए। ठीक है, नहीं वायरस और यूग्लिना नहीं है। अगला देखो, सिम्बायोसिस का अगला एग्जाम्पल दिखाई दे रहा, मायरमेकोफिली चीटी रागिता। अरे सर ये क्या है मायरमेकोफिली चीटी रागिता, ये क्या कहलाता है? ये भी सिम्बायोसिस का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, इसे बोला जाता है मायरमेकोफिली कहा जाता। ध्यान से मेरी बात सुनना, हाँ वहां मैं बता चुका हूं, सूचक है ना दीनदयाल, आप जो अपन ने पढ़ा था एयर पॉल्यूशन का सूचक होता है, वो सब चर्चा हो चुकी है, इसलिए इसके ऊपर मैं ज्यादा चर्चा नहीं कर रहा हूं। छठवां एग्जाम्पल क्या है सर? ये आपने क्या लिखा, चीटी रागिता या मायरमेकोफिली क्या कहलाती है? कभी किसी आपने पौधे को गौर से देखा है, जब उसमें फूल आने वाले होते हैं तो उस पर एकदम से बहुत सारी चींटियां आ जाती हैं। कभी किसी ने देखा है? कभी किसी पौधे के ऊपर फूल आने वाले होंगे, उसमें बहुत सारी चींटियां जाती हैं। जैसे आम के पौधे पे आप देखना, बाकी समय आम के पौधे पर कुछ खास आपको दिखाई नहीं देगा। गर्मियों के समय जब आम आने वाले रहते हैं तो चींटियों के गुच्छे जाते हैं। मैंने आम का एग्जाम्पल दिया, अब आ, सेम आप देख लेना, आप बरबटी आप देख लेना, जितनी भी ये लताएं वाली सब्जियां हैं उनके ऊपर चींटे घूमते हुए दिखाई देते हैं। सर क्यों ऐसा क्यों हो जाता है? ऐसा इसलिए होता है कि पौधा क्या काम करता है, वो सुक्रोज पौधा क्या काम करता है, यहाँ पे स्टार्च को तेजी से बनाता, स्टिकी फ्लूइड बनाता, चिपचिपा द्रव बनाता, वो स्वाद में होता मीठा, तो उसके खाने के लिए चींटियाँ उसके ऊपर आ जाती हैं। सर चींटियाँ आने से चींटियों को तो फायदा हो गया है, मगर सर पौधे को क्या फायदा हो गया है? पौधे को क्या फायदा हो गया? तो मैंने बोला पौधे को फायदा ये हो जाता है कि जब उसमें फूल आने वाले होते हैं, जब उसमें फल आने वाले होते हैं, तो ढेर सारे क्या होते हैं, जो इंसेक्ट जो होते हैं, कैटरपिलर जो होते हैं, वो इसके ऊपर आते हैं, किसके ऊपर? पौधे के ऊपर यहाँ पर आना शुरू कर देते हैं। इल्लियां जिसको आप बोलते हो सामान्य भाषा में, इल्लियां लगना भी का समय भी यही, क्योंकि फूल आ गया है तो भाई साहब इल्ली आएगी, कैटरपिलर आएगा, उसकी पत्तियों को खाएगा। तो पौधे ने पहले से व्यवस्था करके रखी है, उसने ढेर सारा स्टार्च बना के रखा है चींटियों के लिए। तो चींटियों ने देखा अरे ये तो इल्ली भी मिल गई हमें, तो मतलब एक बढ़िया वेज भी मिल गया खाने के लिए उनको, नॉन वेज भी मिल गया। तो वो चींटियाँ जो होती हैं, वो चींटे जो होते हैं, कीड़े मकोड़े इल्लियों को सबको क्या कर लेते हैं, खा लेते हैं। तो दोनों को फायदा हो गया। इसको रखा हमने कहां पर, इसको भी रखा सिम्बायोसिस कैटेगरी में रखा है। बात करते हैं किसके ऊपर, कॉमनसेलिज्म की हम बात करते हैं। दूसरा, दूसरा अंतर संबंध आपको क्या दिखाई दे रहा है, कॉमनसेलिज्म आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। कॉमनसेलिज्म को हिंदी वाले यहां पर बोलते हैं क्या, कॉमनसेलिज्म कहा जाता है, सहभोजिता यहां पर इसे कहा जाता है, है ना। कॉमनसेलिज्म जो होता है इसे क्या बोलते हैं, सहभोजिता हम यहां पर बोलते हैं, है ना। हाँ <laughs> सर मुझे इल्ली का मतलब समझ में नहीं है, तो मैंने इंग्लिश भी तो बोला था कैटरपिलर, तो इसका मतलब तो मैं इंग्लिश भी समझ में नहीं आया। आशीष और अंकित दोनों को कैटरपिलर देखा आपने, कैटरपिलर कुछ इस तरीके का होता है ये, इसी को हिंदी में इल्ली बोल देते हैं, इंग्लिश में बोल देते हैं कैटरपिलर कहा जाता है। तो मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों शब्द यूज किए हैं। चने के पौधे में नहीं देखे हरे कलर के कैटरपिलर आपको दिखाई देंगे। हाँ जी, देखो यहाँ पे बात करते हैं सहभोजिता की बात करते हैं। सहभोजिता, कॉमनसेलिज्म, एक साथ भोजन, सहभोजन। अब देखो यहां पर क्या कह रहा है कि अलग-अलग जीवों के बीच में ये संबंध आपको देखने को मिलेगा। अब इसमें होता क्या है, तो इसमें एक को क्या होता है, लाभ होता है, और दूसरा क्या होता है, दूसरे को ना हानि होती है ना लाभ होता है। सर ये कैसा संबंध है? आप इसमें बोला कॉमनसेलिज्म में कि एक को होता है लाभ होता है, दूसरे को ना लाभ होता है ना हानि होती है, है ना। ये कैसा संबंध है? इसके ढेर सारे एग्जाम्पल हैं। एग्जाम्पल वो दे रहा है, पहले देख लो आप। एपिफाइटिक शैवाल, अधिपादप, परजीवी, स्यार और चीते। चलो पहले देख लेते हैं कॉमनसेलिज्म को अपन जरा समझते हैं।
कॉमनसेलिज्म जो कहलाता है, इसे हम बोलते हैं क्या, सह भोजिता कहलाता। तो इसमें क्या होता, एक को तो भाई साहब क्या होगा, लाभ होगा, दूसरे को ना लाभ होगा ना हानि होगी। सर ये कैसा होगा, ये दोनों नहीं होंगे, ना ही लाभ होगा ना ही उसे हानि होगी। इसका एग्जाम्पल यहां पर क्या है, इसका एग्जाम्पल क्या है, आपने बोला सहभोजिता, तो मैंने बोला कि भाई साहब देखो, एक टाइगर ने क्या काम किया, एक हिरण को खा लिया, इसने इसको खा लिया, तो इसको क्या मिल गया, भोजन, इसको लाभ हो गया। अब मैंने बोला कि भाई टाइगर ने हिरण को खा लिया, तो मैंने बोला बताओ कि भाई हिरण का क्या हुआ। आप कई लोगों को लगा उसे हिरण को हानि हुई, भाई साहब हानि के लिए तो हिरण जिंदा ही नहीं बचा, ना ही इसको लाभ हुआ ना ही इसको हानि हुई, ये तो शून्य पर रहा, ये तो मर गया भाई साहब, ये तो मर चुका है। बात समझ में नहीं है? तो कॉमनसेलिज्म क्या कहलाता है, जिसमें एक को तो क्या होगा, लाभ होगा, दूसरे को ना ही लाभ होगा ना ही क्या होने वाली उसको हानि। शेर ने हिरण को खा लिया, इसको तो भोजन मिल गया, मगर इसका तो वजूद ही खत्म हो गया। लो अब हानि के लिए जिंदा रहना तो जरूरी है, अब स-, आज ये बचा ही नहीं है, तो हमने बोल दिया भाई साहब इसको कुछ प्रभावित ही नहीं हुआ, ये तो खत्म ही हो गया, हम बोल ही नहीं पा रहे कि ना हाँ लाभ हुआ कि ना हानि हुई है इसको। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा, देखो एपीफाइट दिखाई दे रहा है, लिखा हुआ एग्जाम्पल, हाँ लिखे हुए हैं। एपीफाइट ये क्या कहलाता है सर, एपीफाइट, एपीफाइट क्या कहलाता है, ये किसका एग्जाम्पल है, कॉमनसेलिज्म का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है एपीफाइट। देखो यहां से देखो, ये कहलाता है एपीफाइट। सर ये क्या बना दिया है आपने, ये क्या बना दिया है, तो ये हो गया एक पहला पौधा, ये हो गया क्या, ये हो गया नंबर दो पौधा। सर ये कैसा हो रहा है, ध्यान से मेरी बात सुनना, एपीफाइट मैं आपको बता रहा हूं। तो एपीफाइट क्या होते हैं, ये ऐसे अधिपादप, देखो क्या लिखा, अधिपादप, पादप के ऊपर पादप, मतलब एक, एक पादप है उसके ऊपर दूसरा पौधा उगा हुआ है, इसे कहा जाता है एपीफाइट, यहां पर कहा जाता है एपीफाइट अधिपादप। क्यों होगा, हुआ, उगा हुआ इसके ऊपर, उसका मैं रीजन आपको देता हूं, पहले समझो। ये पौधा था, ये पौधे की एक ब्रांच जा रही थी, इस ब्रांच पर एक नया पौधा उग गया। ध्यान से सुनना, नंबर दो पौधा नंबर एक पौधे से कुछ भी नहीं ले रहा है, ये किसी भी प्रकार का ये पैरासाइट नहीं है, ना ही इससे वो पानी ले रहा है, ना ही उससे कोई भोजन, कुछ भी नहीं ले रहा है। नंबर दो पौधा नंबर एक से कुछ भी नहीं ले रहा है, केवल एक चीज ले रहा है। सर क्या ले रहा है, मैकेनिकल सपोर्ट ले रहा है। ये जो है नंबर दो पौधा केवल और केवल मैकेनिकल सपोर्ट, मतलब यांत्रिक सहारा, सर जब ये नंबर दो पौधा नंबर एक से कुछ भी नहीं ले रहा है तो ये क्या अपना भोजन खुद बना रहा है? जी हाँ, नहीं, इसलिए मैंने बोला जितेंद्र कुछ भी नहीं ले रहा है, वो तो तुम पैरासाइट बोल रहे हो। यहां पर तुम अपन किसकी बात कर रहे हैं? अपन कॉमनसेलिज्म की बात कर रहे हैं। इसको एक को होगा फायदा, दूसरे को ना ही फायदा होगा ना ही नुकसान होगा। वो तुम जो बात कर रहे हो ना, वो है तुम्हारी परजीविता की बात कर रहे हो, अमरबेल की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं। ये पौधे आपको अपने आस पड़ोस में देखने को मिलेंगे नहीं। लो पहली बात, ये मिलेंगे कहां पर? ये मेघालय तरफ देखने को मिलेंगे, जहां पर पानी अच्छा खासा गिरता है। आसपास 100, 200, 500 किलोमीटर में आपको देखने को ही नहीं मिलेंगे। लो ठीक है, हाँ जी। खजूर के पेपड़ पर पीपल का पौधा नहीं, बिल्कुल पूनम गलत है ये, वो गलत है। मैं उसको, उसको मिसलेटी बोला जाता बॉटनी की लैंग्वेज में, वो गलत है। ध्यान से सुनना, मैंने बोला एक पौधा था नंबर एक, इसके ऊपर नंबर दो पौधा उगा हुआ है। नंबर दो पौधा ये, इसने इस पौधे से कुछ भी नहीं लिया, ना ही पानी लिया है ना ही खनिज लिया है। सर तो ये जिंदा कैसे है ये पौधा? ध्यान से सुनना, ये पौधा पत्तियां हरी होती हैं तो ये कर लेता है प्रकाश संश्लेषण खुद से कर लेता है, फोटोसिंथेसिस खुद से यहां पर कर लेता है, ठीक है, अपना भोजन खुद से बना लेगा। सर ठीक है, ये बात तो हम समझ गए कि ये भोजन खुद से बना लेगा, मगर सर पानी कहां से लेकर आएगा? इसकी जड़ें तो हवा में लटकी हुई हैं, तो ये पानी कहां से प्राप्त करेगा? बस यही तो कंसेप्ट है, यहीं से तो क्वेश्चन बना हुआ है। ये जो ऊतक यहां पर जो जड़ें लटकी हुई हैं, इन जड़ों में एक ऊतक पाया जाता है, इसे बोलते हैं वेलामेन ऊतक, वेलामेन टिश्यू। ये जड़ें लटकी हुई आपको दिखाई दे रही हैं, इन जड़ों में विशेष प्रकार का एक ऊतक पाया जाता है, हिंदी इंग्लिश में बोला जाता है वेलामेन ऊतक या वेलामेन टिश्यू कहा जाता है। सर ये ऊतक क्या काम करता है? ये एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी को, वायुमंडलीय नमी को खींचता है और किसको देता है? हवा में मौजूद नमी को क्या करेगा? ये खींचेगा और विभिन्न प्रकार के नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फर, इन गैसों को भी खींचता है और किसको देता है? ये पौधे को देता है। बात मेरी समझ में आ रही है? ये पौधा आपको अपने आस पड़ोस में दूर दूर तक दिखाई नहीं देगा। तो ये खींच क्या रहा था बेलामिन ऊतक, ये ह्यूमिडिटी को खींच रहा था, नमी को खींच रहा था। तो हमारे यहाँ तो सर नमी केवल बरसात में होती है, गर्मी के दिनों में बहुत गर्मी हो जाती है।
ऐसा हो जाता है। तो सर ये वो आप आस पड़ोस में देख रहे हैं ना, बरगद के ऊपर पीपल, पीपल के ऊपर ये कुछ भी आप देख रहे हो, उसको दूसरा उसको बोलते हैं मिसलेटी कहा जाता है बॉटनी की लैंग्वेज में। वो ये नहीं है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। अब इसके ऊपर मैं चर्चा कर दूंगा थोड़ी सी। तो ये जो पौधा है, अब इसको क्या हो गया सर, ये क्यों इसके ऊपर आया? तो मैंने बोला इसका एक ही मकसद है, इसको सहारा मिल जाए, यांत्रिक सहारा। क्यों मिल जाए? क्योंकि इसकी जड़ें हवा में लटकी हुई रहती हैं, जो वायुमंडल से विभिन्न प्रकार की गैसों को और पानी को खींचती हैं और किसको देती हैं? पौधे को देती हैं। और पौधा बढ़िया तरीके से क्या कर लेता है, ये प्रकाश संश्लेषण कर लेता है। तो अब मैंने बोला कि बताओ नंबर दो पौधे को लाभ हुआ? आपने बोला हाँ सर बिल्कुल लाभ हुआ, क्योंकि सर ये इसके ऊपर है तो इसको क्या हुआ, लाभ हो रहा है। मैंने बोला नंबर एक पौधे को कोई नुकसान है क्या? सर इसको कोई नुकसान नहीं है, ये नंबर दो पौधे से कुछ ले ही नहीं रहा है, ना पानी ले रहा है इससे, ना खनिज ले रहा है, कुछ भी इससे ये नहीं ले रहा है। इसे कहा जाता है एपीफाइट कहा जाता है, जो कॉमनसेलिज्म का अच्छा एग्जाम्पल है। मेरी बात समझ में आ रही है? अब ये जो पौधा है कहां पर देखने को मिलेगा? जहां हवा में नमी होगी। सर हवा में नमी कहां होगी? जहां पानी ज्यादा होगा। सर जहां पानी ज्यादा है वो आपको मेघालय तरफ आपको देखने को मिलेंगे। आर्किड वगैरह के जो पौधे होते हैं उसमें देखने को आपको ये मिलता है। सर हमने तो देखा है हमारे घर के बाहर एक पौधा लगा था, किसका? बरगद का पौधा लगा था, बरगद के पौधे के ऊपर पीपल का पौधा उगाया है सर, ये हमने ये देखा है, आपने घरों में ये देखा होगा। सर हमने देखा कि हमारे घर के बाहर एक नीम का पौधा लगा हुआ था, हमने देखा नीम के पौधे के ऊपर एक आम का पौधा उग रहा, सर हमने ये देखा है। सर नीम का पौधा लगा हुआ तो उसके ऊपर एक पीपल का पौधा उग रहा है। तो इसे बॉटनी की लैंग्वेज में कहा जाता मिसलेटी कहा जाता है, ये एपीफाइट नहीं कहलाते हैं। सर हमने तो ये भी देखा है कि हमारे घर के बाहर एक पुराना बरगद का पेड़ लगा है, उसके ऊपर घास उग जाती है सर, हमने ये भी देखा है। इसे बॉटनी की लैंग्वेज में मिसलेटी कहा जाता है, ये एपीफाइट नहीं कहलाते हैं। जरा मेरी बात ध्यान से सुनना। अब हुआ क्या था, वो जो पौधा लगा हुआ था पहले से, तो यहां पे हवा चली तो ढेर सारी धूल मिट्टी जमा हो गया, स्पोर हवा में उड़ ही रहे थे, तो घास इसके ऊपर उग गई, या नीम के ऊपर बरगद उग गया, या पीपल यहां पर उग गया, तो कब तक उगा रहेगा? क्योंकि भाई साहब जब तक मिट्टी में नमी बनी रहेगी तब तक उगा रहेगा। जैसे ही तापमान बढ़ेगा ये अपने आप खत्म हो जाएगी घास, अपने आप पौधा खत्म हो जाएगा, क्योंकि पौधे की जड़ें जमीन में जानी चाहिए तभी वो खनिज अवशोषित कर पाएंगी, क्योंकि सामान्य जड़ों में बेलामिन ऊतक थोड़ी पाया जाता है, ये तो एपीफाइट पौधों की जड़ों में ही बेलामिन ऊतक पाया जाता है। तो जो घरों के आपने आसपास वो देखा है ना, वो सब मिसलेटी कहलाता है। तो वो कुछ समय के पश्चात क्या हो जाता है, अपने आप ही ये नष्ट हो जाते हैं, क्योंकि तापमान बढ़ेगा, या तो जड़ें जमीन में कैसे भी करके पहुंचे तब वो एक साथ उगेंगे, तो वो दूसरे की जड़ें इस पौधे के अंदर तो प्रवेश करने से रहें कि यहां से खनिज खींच लें हम।
क्योंकि उसमें हिस्टोरिया पाए ही नहीं जाते हैं, तो मिसलेटी वो कहलाता है। दरअसल यह है एपीफाइट जो आपको आस पड़ोस में दूर दूर तक देखने को नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल यहां पर दे रहा हूं, क्या प्रोटोकॉपरेशन दिखाई दे रहा, प्रोटोकॉपरेशन हिंदी बोलते प्राक सहभोजिता या प्राक सहयोगिता इसे कहा जाता है। सर ये प्रोटोकॉपरेशन आप तीसरा देख रहे हैं अपन ने, पहला देखा अपन ने कौन सा सिम्बायोसिस, दूसरा हमने देखा कॉमनसेलिज्म हमने देखा, और तीसरा हमने यहां पर देखा कौन सा प्राक सहभोजिता या प्राक सहयोगिता हमने यहां पर देखा। ठीक है, तो अब ये क्या कहलाता है, अब देखना ये क्या कहलाएगा, ये दो जीवों का ऐसा संबंध है कि जब दोनों जीव एक साथ रहेंगे, ये नंबर एक जीव है, ये नंबर दो जीव, जब दोनों एक साथ रहेंगे तो दोनों को क्या होगा, दोनों को लाभ होगा। और यदि दोनों अलग-अलग हो गए, दोनों जीव, ये नंबर एक अलग चला गया, दो अलग चले गए, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, अनएफेक्टेड रहेंगे, किसी भी प्रकार से इनको कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। सर कैसा संबंध आपने बता दिया कि साथ में है तो दोनों को लाभ है और अलग-अलग है, दोनों क्या है, ये अप्रभावित है, दोनों को एक दूसरे का कोई भी प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। सर ये कैसी बात आप कर रहे हो, इसका कोई अच्छा सा एग्जाम्पल दो हमें। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। आप बढ़िया खेत में गए, आप बढ़िया खेत में भैंस को चरा रहे थे, अच्छा एग्जाम्पल देता हूं, जीवन भर नहीं बोलोगे। आप कहां पे गए, आप गए बढ़िया खेत में गए, खेत में बैठकर मेड़ पर आप बैठे थे, मेड़ पर बैठकर पीडब्ल्यू की क्लास अटेंड कर रहे थे, वहीं पर भैंस आपकी चर रही थी। अब भैंस आपकी चर रही थी तो भैंस के ऊपर एक कौआ आकर बैठ गया। हुआ क्या, भैंस के ऊपर एक कौआ आकर बैठ गया। सर कौआ आकर क्यों बैठा? तो मैंने बोला भैंस के ऊपर जो कीड़े होते हैं ना, इंसेक्ट होते हैं, उससे उनको निजात मिलेगी। तो कौए ने क्या काम किया, भैंस के ऊपर जो कीड़े जो पाए जा रहे थे उनको वो चुन चुन कर बीन बीन कर खाने लगा। आपको लगा अरे हमारी भैंस के ऊपर कौआ कैसे बैठ सकता है, आपने तुरंत दौड़ के गए, आपने कौए को भगा दिया। आपने तुरंत दौड़ के गए, आपने कौए को भगा दिया। अब जब दो जनों जीव एक साथ थे, भैंस और कौआ एक साथ थे, दोनों को फायदा हो रहा था, कौए को भोजन मिल रहा था, भैंस को कीड़े मकोड़ों से निजात मिल रहा था। आप दौड़ के गए, आपने कौए को भगा दिया। तो मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि आपने कौए को भगा दिया तो क्या कौआ भूखा मर जाएगा? नहीं सर, कौआ भूखा नहीं मरेगा। मैंने बोला क्या भैंस वो कीड़े मकोड़ों से मर जाएगी क्या? सर भैंस भी नहीं मरेगी। तो इसी को ही बोलते हैं क्या, प्राक सहयोगिता कहा जाता है। तो दो जीवों का ऐसा संबंध, तो ये भैंस है आपकी, ये कौआ साथ में मिल गए, तो भैंस को भूल गया क्या, कीड़े मकोड़ों से निजात मिल गया, कौए को खाना मिल गया, आप आए आपने कौए को उड़ा दिया, तो कौए को उड़ा दिया तो भाई साहब कौआ मर थोड़ी जाएगा, वो और कुछ खाएगा। भैंस थोड़ी मर जाएगी कीड़े मकोड़ों से कि नहीं नहीं कि भैंस मर जाएगी, वो कीड़े मकोड़े हैं ना, भैंस मरेगी ना कौआ मरेगा। इस संबंध को बोलते प्राक सहयोगिता कहा जाता है।
आ रही मेरी बात समझ में? तो वो एग्जाम्पल यहाँ पर दे रहा बहुत अच्छा कि टिक बर्ड दिखाई दे रहा है राइनोसरास के ऊपर, जो राइनोसरास आपको दिखाई दे रहा है ना, इसके ऊपर एक छोटी सी वो पाई जाती है, क्या पक्षी पाया जाता है, टिक बर्ड उसका नाम है। टिक इसका नाम इसलिए क्योंकि वो गेंडे की जो टिक जो होती हैं, इल्लियां जो होती हैं, कैटरपिलर जो होते, इंसेक्ट जो होते, उन्हें वो चुन चुन कर खाती है, उसको भोजन मिल जाता है, इसको बढ़िया निजात मिल जाती है उससे। म्यूचुअलिज्म में दोनों को फायदा हो रहा था। कौन बोल रहा है? खुशी पांडे। म्यूचुअलिज्म यदि टूट जाता है तो दोनों को नुकसान हो रहा था, मगर यहां दोनों को नुकसान कहां हो रहा? आपकी भैंस कहां मर रही है? कि कौआ मर गया हो आपका, ना कौआ मर रहा है ना भैंस मर रही है। जबकि म्यूचुअलिज्म में क्या हो रहा था, संबंध टूटेगा तो दोनों को नुकसान हो रहा था ना भाई। आपने बोला कि सहजीवी, आपने बोला राइजोबियम रहता है, मैंने कहा राइजोबियम को अलग कर दो, बेचारे पौधे को मेहनत करनी पड़ेगी, राइजोबियम को रहने के लिए जगह नहीं मिल रही है। अंतर है दोनों में। खुशी पांडे, ठीक है। तो यह कहलाता है प्रोटोकॉपरेशन, यहां पर कहलाता है। अब सभी थे धनात्मक वाले, अब हम देखते हैं क्या नेगेटिव इंटरेक्शन देखते हैं, ऋणात्मक संबंध यहां पर देखते हैं। बहुत बहुत काम के बता रहा हूं मैं आपको, कभी आप यूपीएससी का पेपर दीजिएगा आपको समझ में आएगा कि मैं क्या क्या चीजें आपको ये बता रहा हूं। अगला हमने बोला क्या, ऋणात्मक संबंध। अब ऋणात्मक संबंध क्या होगा? अब मैं एक को नुकसान होगा एक को फायदा होगा। जाहिर सी बात यदि एक को नुकसान होगा तो दूसरे को तो फायदा होना ही है। आ रही बात समझ में? अब देखो तो पहला संबंध आपको यह पता ही है, इसको बोलते हैं पैरासिटिज्म कहा जाता है, परजीविता कहा जाता है। तो बस ये तो सभी को पता है कि परजीवी रहेगा तो एक को फायदा होगा एक को नुकसान होगा। भैंस के ऊपर पाए जाने वाले कीड़े मकोड़े, तो भाई साहब कीड़े मकोड़ों को तो फायदा हो रहा मगर भैंस को तो नुकसान है। भैंस को क्या है? भैंस को यहां पर नुकसान है। यही कहलाता है क्या? पैरासिटिज्म कहलाता है। इसमें क्या होगा, एक को तो भाई साहब फायदा हो जाएगा, एक को हो जाएगा नुकसान। जब एक साथ रहेंगे और जब अलग-अलग हो जाएंगे, जिसको फायदा हो रहा था उसको नुकसान हो जाएगा, दूसरे को हो जाएगा फायदा। आ रही बात समझ में? मैंने बोला कि आप पैरासिटिज्म की बात की, जब दो जीव कैसे रहेंगे, एक साथ रहेंगे तो एक को फायदा एक को नुकसान होगा। संबंध को तोड़ दो, रिलेशनशिप को ब्रेक कर दो, तो जिसको फायदा हो रहा था उसको नुकसान होगा, जिसको नुकसान हो रहा था उसको फायदा होगा। सर कैसे? जैसे मैंने बोला कि भाई साहब आ, भैंस के ऊपर ढेर सारे कीड़े मकोड़े थे, तो आपने बोला सर भैंस को नुकसान हो रहा कि उसका वो खून पी रहे हैं।
मगर उन कीड़े मकोड़ों को तो फायदा हो रहा है, उनको कुछ नहीं करना पड़ा, बना बनाया भोजन मिल रहा है। यह है परजीवी। तो आपने क्या काम, आपने बोला सर हमारी भैंस है, हमारी प्यारी भैंस है, हमें दूध देती है, तो आपने बोला सर हम एक काम करते हैं, हम भैंस के जो कीड़े हम बीन बीन कर निकाल देते हैं। आपने भैंस के पूरे कीड़े निकाल दिए, तो अब कीड़े को पहले फायदा हो रहा था, आपने निकाल दिया, अब इसको क्या होगा, नुकसान होगा। अब भैंस क्या रहेगी भाई साहब, अब उसको उससे निजात मिल चुका है। आ रही मेरी बात समझ में? तो पैरासिटिज्म का बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको दूं तो कसकोटा इसका बहुत ही उम्दा एग्जाम्पल होता है, जिसे आप बोलते हो अमरवेल, है ना। ये परजीविता का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। हिंदी वालों ने बोल दिया अमरवेल बोल दिया, और कभी किसी ने अमरबेल को देखा हो तो ये पीले से रंग की होती है। देखा, वो किसी पेड़ के ऊपर यदि अमरबेल हो जाती है, ये उस पेड़ को सुखाकर नष्ट कर देती है। क्यों? क्योंकि अमरबेल जो होती है ये होती है टोटल पैरासाइट होती है। ये होती है टोटल पैरासाइट होती है, ये पूर्ण परजीवी होती है, ये सभी कुछ इस पौधे से प्राप्त करती है। इसमें हिस्टोरिया पाए जाते हैं, चूसकांग पाए जाते हैं। यदि कभी आपने खेत की मेड़ के ऊपर देखा हो तो उसको आप निकालोगे ना तो उसके चूसकांग उस टहनी के अंदर चुभे हुए रहते हैं। तो पौधे का जितना पानी है, खनिज है जो बना रहा था, वो सब कौन उपयोग कर लेती है, वो ये पीले से रंग की अमरबेल। अब चूंकि पीले रंग की होती है सो जाहिर सी बात है इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जा रहा है, और क्लोरोफिल नहीं पाया जा रहा है तो खुद से ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करती है, वो पूरा का पूरा इसके ऊपर निर्भर रहती है, और जिस पौधे के ऊपर रहेगी उसे पूर्णता से ये नष्ट कर देती है, उसे पूर्णता से क्या कर देती है, इसे ये खत्म कर देती है। तो ये कहलाता है क्या, अमरबेल, जो कि होता टोटल पैरासाइट की कैटेगरी में आता है, पूर्ण परजीवी के अंतर्गत ये आता है। ठीक है, अगला, अगला कहलाता है क्या, प्रीडेशन। प्रीडेशन का मतलब होता है परभक्षण। कि बाज आया, बाज ने एक छोटे से पक्षी को हॉक ने उठाकर ले गया, प्रीडेशन। तो इसको तो फायदा हो गया, ये अनएफेक्टेड कैटेगरी में रहेगा, मतलब ये प्रभावित इससे कुछ क्या होना है। परभक्षण दूसरे को खा ही लिया, तो एक को फायदा एक को नुकसान बोल सकते हैं, या अप्रभावित इसे हम यहां पर बोल सकते हैं, वो ज्यादा ठीक रहेगा। ये कहलाता प्रीडेशन, परभक्षण।
अगला, अगला कहलाता कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा। अब इसमें तो लड़ाई होगी भाई, प्रतिस्पर्धा में लिखा हुआ भी है, ये एक प्रकार का कोल्ड वॉर है, ये एक प्रकार का शीत युद्ध कहलाता है, है ना। इसमें क्या होता है, दोनों जीवों का संबंध हानिकारक होता है, क्योंकि दोनों यहाँ पर लड़ाई करेंगे, प्रतिस्पर्धा यहाँ पर होगी। प्रतिस्पर्धा कैसी हो सकती है, या तो हो सकती है इंटर स्पीसीज, देखो, या हो सकती है इंट्रा स्पीसीज, एक ही जाति में हो सकती है प्रतिस्पर्धा, या दूसरी जाति में यहां पर हो सकती है। जब कभी भी प्रतिस्पर्धा होगी नुकसान दोनों को होगा। शेर ने एक शिकार किया, अब एक शेर ने शिकार किया, चार पांच लकड़बग्घे आ गए शिकार को छीनने के लिए। अब शेर को लड़ाई करनी पड़ रही है, इसको आप क्या बोलोगे, इसे बोलोगे इंटर स्पीसीज स्ट्रगल, अंतरजातीय प्रतिस्पर्धा है, ये स्ट्रगल हो रहा है दूसरी जाति के साथ। एक शेर ने शिकार किया, दूसरा शक्तिशाली शेर आया, लड़ाई की, वो शिकार को छुड़ा कर ले गया, ये अपनी ही जाति से स्ट्रगल कर लिया उसने। तो जब कभी भी प्रतिस्पर्धा होगी दोनों को नुकसान होगा, फायदा किसी का तो होने वाला है, आखिरी में होगा, मगर नुकसान तो पहले दोनों का ही यहां पर होने वाला है। अब प्रतिस्पर्धा के बाद हम बात करते हैं किसमें, प्रतिजीविता के बारे में हम बात करते हैं, एमेंसेलिज्म की अपन ऊपर चर्चा करते हैं। ये आपको डिटेल और डिटेल और डिटेल बायोलॉजी में देखने को मिलेगा, अदरवाइज तो आपको देखने किताबों में तो ये इसके दर्शन ही नहीं होंगे एमेंसेलिज्म के। एमेंसेलिज्म होता है दो प्रकार का होता है, इसमें एक को क्या होता है, एक जीव को हानि होती है और दूसरे जीव के ऊपर कोई प्रभाव यहां पर नहीं पड़ता। एमेंसेलिज्म जो होता है ये दो टाइप का देखने को मिलेगा, लिखा है, हाँ, पहला लिखा एंटीबायोसिस और दूसरा लिखा है एलिलोपैथी। देखो एमेंसेलिज्म की अपन बात कर रहे हैं, एक को क्या होगा, एक को फायदा होगा, दूसरा रहेगा अप्रभावित। इसको ना ही फायदा होगा ना ही नुकसान होगा। दो प्रकार का होता, पहला कहलाता एंटीबायोसिस। सर ये क्या कहलाता है, तो देखो यहां से एक शब्द आप याद कर लीजिएगा, इसका एग्जाम्पल मैं दे सकता हूं विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक। देखो सुना होगा आपने, जब कभी भी बुखार आता है तो आप बोलते हैं सर एक काम करिएगा एंटीबायोटिक हम खा लेते हैं। तो एंटीबायोटिक क्या होता है, ध्यान से मेरी बात सुनना। एंटीबायोटिक क्या होता है, जो सूक्ष्म जीवियों के द्वारा जो माइक्रोब्स जो होते हैं वो कुछ ऐसे पदार्थों को छोड़ते हैं या कुछ ऐसे पदार्थों को निकालते हैं जो दूसरे सूक्ष्म जीवी की वृद्धि को या तो रोक देते हैं या उन्हें क्या कर देते हैं, मार देते हैं। उसी को तो हम बोलते हैं क्या, एंटीबायोटिक कहा जाता है।
ये कहलाता है क्या? एंटीबायोटिक। जबकि एलीलोपैथी का बहुत अच्छा एग्जाम्पल यदि मैं आपको दूंगा तो कांग्रेस ग्रास, गाजर घास। सर गाजर घास क्या काम करती है? सो आपने देखा होगा जहां कहीं, कहीं भी गाजर घास उगती हुई दिखाई देगी सो केवल और केवल और केवल गाजर घास ही आपको दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि जो गाजर घास जो होती हैं उसकी जो जड़ें जो होती हैं ये ट्राइसिनेमिक एसिड को क्या करती हैं? रिलीज करती हैं, इसको छोड़ती हैं, इस अम्ल को लगातार निकालती हैं। इस अम्ल की वजह से दूसरा पौधा इसके आसपास नहीं उग पाता, या तो वो मर जाता है या तो वो खत्म हो जाता है। इसे कहा जाता है एलीलोपैथी कहा जाता है। सो आप देखो पहला क्या लिखा है? एंटीबायोसिस। तो एंटीबायोसिस का बहुत अच्छा एग्जाम्पल क्या है? एंटीबायोटिक। तो हमने क्या बोला, एंटीबायोटिक क्या होते हैं कि ऐसे जीव जो दूसरे, ऐसे सूक्ष्म जीव जो दूसरे सूक्ष्म जीवियों की वृद्धि को या तो वो रोक देंगे, या तो उन्हें क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं, या तो उन्हें क्या कर देते हैं, मार देते हैं। यदि वृद्धि को रोक देते हैं तो उन्हें बोला जाता है बैक्टीरियोस्टैटिक कहा जाता है, या उन्हें मार देते हैं तो बैक्टीरियोसाइडल कहा जाता है। तो ये है एंटीबायोसिस। दूसरा कहलाता है इसमें क्या? एलीलोपैथी। देखो बहुत अच्छा एग्जाम्पल लिखा, कांग्रेस ग्रास दिखाई दे रहा है, जैसे को आप बोलते हो पार्थेरिनी, पार्थेनियम दिखाई दिया, हिस्टेरोफोरस, जैसे आप बोल देते हो गाजर घास के नाम से आप इसे जानते होगे। तो गाजर घास की जड़ें होती देखो दिखाई दे रहा, ट्राइसिनेमिक एसिड यहां पर निकालती हैं। इसलिए जहां कभी भी आप गाजर घास को उगता हुआ देखोगे तो वहां केवल और केवल और केवल गाजर घास उगते हुए दिखाई देती है, और कोई चीजें उगते हुए दिखाई यहां पर नहीं देती हैं। ये गाजर घास जो है ये हमारे यहाँ की वीड नहीं है, ये हमारे यहाँ की प्रजाति नहीं है। हुआ क्या था, 1960 की हम दशक की हम बात कर रहे हैं, जब हमारे यहाँ खाद्यान्न की कमी हुई थी, मतलब हरित क्रांति के पहले की हम बात कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ पे जब खाद्यान्न की कमी हुई थी तो हमने यूएसए से आयात किया था क्या? गेहूं। ये जो वीड है ना, ये खरपतवार जो है ना, ये हमारे यहाँ का नहीं है, ये यूएसए का खरपतवार है। तो जब हमने गेहूं को आयात किया तो यूएसए बड़ा स्मार्ट, तो उसने क्या काम किया, गेहूं के साथ इस कांग्रेस ग्रास के स्पोर भी भारत भेज दिए। अब चूंकि नग्न आंखों से तो दिखाई देते नहीं हैं, और उस समय हमारे पास उतनी अच्छी माइक्रोबायोलॉजी की लैब भी नहीं थी कि हम देखकर कम से कम ये पता कर पाएं कि इसमें क्या है, कि स्पोर हैं किसके, आ, आ, पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस के या कांग्रेस ग्रास के स्पोर हैं। तो उसने वो जो गेहूं जो भेजा था वो डी क्वालिटी का गेहूं हमें दिया था, हालांकि उसके भी पैसे हमने दिए थे, जो वहां पर गिनिया पिग को खिलाते हैं ना, पिग वाला, वो हमें गेहूं यहां पर दिया गया था। सबसे डी गुणवत्ता का गेहूं उन्होंने यहां पर भेजा था। जब उन्होंने इतना ऐसा वो यहां पर गेहूं यहां पर दिया तो उसमें स्पोर भेज दिए किसके, गाजर घास के। अब कई किसानों ने उसको लगाया, अब जैसे ही लगाया तो गाजर घास भी उगकर आ गई। और गाजर घास के जो बीज जो होते हैं, स्पोर हवा में फैल जाते हैं, तो एक खेत से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, हर जगह आपको देखने को मिल गई क्या, गाजर घास। तो ये हमारे यहाँ की प्रजाति नहीं है, मगर गाजर घास को इतना ज्यादा एनवायरनमेंट भाया, कहाँ का, भारत का। तो यहाँ पर हर जगह आपको देखने को मिलेगी गाजर घास। और अभी भी उसका उन्मूलन हमने बहुत कार्यक्रम चलाए, तो अब बिल्कुल उन्मूलन उसका नहीं हो पाता। जहां से भाई एक साथ सभी का होगा तो होगा, अदरवाइज आप खेत में साफ कर दोगे फिर उग जाएगी, साफ कर दोगे फिर आ जाएगी। इसी तरह से हम एक और पौधे को लेकर आए थे, मैक्सिको से लेकर आए थे, लेंटाना जो था। अगला देखो क्या कहलाता है, सेप्रोफाइट, दिखाई दे रहा है, हिंदी में से कहा जाता है मृतोपजीवी। तो ये भी एक प्रकार का क्या है, संबंध है। इसमें क्या होगा, मृतोपजीवी, नाम से ही समझ में आता है। पहले आप देख लो उसमें शामिल क्या क्या होता है। सेप्रोफाइट मृतोपजीवी के अंतर्गत पहले क्या आता है, प्री में क्वेश्चन बन चुका है। इसके अंतर्गत आता है कौन, फंगी, कवक और बैक्टीरिया। ये किसके अंतर्गत आता है, ये आता है मृतोपजीवी के अंतर्गत आता है। एग्जाम ने क्वेश्चन पूछ लिया है। वायरस कभी भी मृतोपजीवी के अंतर्गत नहीं आता है। तो मृतोपजीवी क्या होते हैं, जो डेड और डिकेइंग मटेरियल जो होता है, सड़े गले पदार्थों के ऊपर क्या होते हैं, उगते हैं। जैसे आपने क्या बोला, आपने बोला कुकुरमुत्ता, तो मैंने बोला कुकुरमुत्ता कहां पर उगेगा, बरसात के समय ही दिखाई देगा। कोई पदार्थ का पेड़ सड़ रहा है या गोबर के ऊपर क्या उग, उग जाएगा, मगर कब तक, जब तक वो पदार्थ सड़ रहा था तब तक, क्योंकि जैसे ही तापमान बढ़ेगा सब खत्म हो जाना है। इन्हें कहा जाता है सेप्रोफाइट कहा जाता है, जो मृत कार्बनिक पदार्थों के ऊपर उगते हैं। और सेप्रोफाइट की कैटेगरी में कौन-कौन आते हैं, याद रखना, पीटी में क्वेश्चन बन चुका है, फंगी और बैक्टीरिया ही आते हैं, वायरस कभी भी सेप्रोफाइटिक कैटेगरी में नहीं आते हैं। तो फंगस में भी कौन-कौन से आते हैं, फंगस के नाम भी लिखे हैं, ईस्ट हो गया, म्यूकर हो गया, राइजोपस हो गया, पेनिसिलियम हो गया, कुकुरमुत्ता भी लिखा है, जीवाणु दिखाई दे रहा है, ये क्या होते हैं। और कुछ पौधे या देखो, जैसे मोनोट्रोपा हो गया, नियोट्रिया हो गया, यूनिफ्लोरा हो गया, ये किसके कैटेगरी में आते हैं, ये मृतोपजीवी के अंतर्गत यहां पर आते हैं, जो सड़े गले पदार्थों के ऊपर उगते हैं और वहां से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इन्हें कहा जाता है क्या, मृतोपजीवी कहा जाता है।
आ, मशरूम और कुकुरमुत्ते में अंतर क्या है? तो मशरूम जो है कुकुरमुत्ते का ही एक प्रकार है, आदित्य चौधरी। कुकुरमुत्ता जो होता है, कुकुरमुत्ता ही एक प्रकार का बोल सकते हो, मशरूम बोल सकते हो, मशरूम उसी कुल के अंतर्गत आता है, है ना। तो वो भी मशरूम ही, मशरूम क्या है, उच्च क्वालिटी का कुकुरमुत्ता, ऐसा आप बोल सकते हो, बाकी अंतर कुछ भी नहीं है। वही सामान्य सी बातें लिखी हैं क्या कि जो सेप्रोफाइट का काम करते हैं, भूमि की उर्वरा शक्ति को बढ़ाते हैं, कैसे बढ़ाते हैं, पौधे तथा जंतु यहाँ पे मृत शरीरों के ऊपर का, लाशों के ऊपर, उसके ऊपर अपघटित होते हैं या उगते हैं, तो उससे क्या होता है, फर्टिलिटी क्या होती है जमीन की, तेजी के साथ यहाँ पर बढ़ती है। ये क्या करते हैं, ये सेप्रोफाइटिक का काम होता है। बेसिक बात ही यहाँ पर लिखी है। बात करते हैं किसके ऊपर, इंसेक्टिबोरस प्लांट के ऊपर करते हैं चर्चा। जो कीट भक्षी पौधे जो होते हैं, देखो आप इंसेक्टिबोरस प्लांट, कीट भक्षी पौधे, तो पहला तो क्वेश्चन यही बनता है कि भाई साहब ये क्यों कीट भक्षी क्यों हो गए, ये एक प्रकार का क्या इंसेक्टिबोरस इंसेक्ट को क्यों यहाँ पर खाने लगे, है ना, क्यों? क्योंकि ये ऐसी सॉइल में उगते हैं जहाँ पर क्या होती है, लिखा हुआ है डेफी नाइट्रोजन डेफिसिट सॉइल में यहाँ पर ये ग्रो करते हैं। ऐसी मिट्टी जिसमें क्या होती, नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है, उस मृदा में ये उगते हैं। कौन? इंसेक्टिबोरस प्लांट। तो नाइट्रोजन की कमी को फुलफिल करने के लिए ये हो जाते हैं, इंसेक्टिबोरस हो जाते हैं। सर हमने तो एक ही एग्जाम्पल सुना है घटपर्णी का या पिचर प्लांट का सुना, उसके अलावा भी कोई एग्जाम्पल यहाँ पर होते हैं? ढेर सारे एग्जाम्पल हैं। पहला एग्जाम्पल है यूट्रिकुलेरिया, दूसरा एग्जाम्पल है ड्रोसेरा, पूछ चुका है पीटी में ये, नेपंथीज जिसे आप बोलते हो क्या, घटपर्णी हिंदी वाले बोल देते हैं। अगला डायोनिया, ये सभी के सभी एग्जाम्पल किसके हैं? ये हैं आपके इंसेक्टिबोरस प्लांट के एग्जाम्पल हैं, है ना, ये सभी। अच्छा, इंसेक्टिबोरस प्लांट में आ, पिचर प्लांट के बारे में तो एक क्वेश्चन बन भी गया है, यदि आपने पिचर प्लांट को बड़ी गौर से आपने देखा हो, यदि आपने घटपर्णी को देखा हो या पिचर प्लांट को देखा हो तो एक बार क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया है। ये देखो, ये है क्या पिचर प्लांट, ये है उसका क्या लिड, इसको आप बोलते हो ढक्कन, और ये है पिचर। ये तो उसने क्वेश्चन ये किया था कि जो पिचर प्लांट जो होता है, जो घट पर्णी पौधा जो होता है, उसमें ये जो पिचर जो होता है ये किसका मॉडिफिकेशन है, ये किसका रूपांतरण है। तो हम गौर से भी देख पा रहे हैं, ये जो मॉडिफिकेशन जो आपको दिखाई दे रहा, रूपांतरण जो आपको दिखाई दे रहा, वो किससे बना है? ये देखो पत्ती से ही क्या बना है, पत्ती से ही बना है, इसका क्या पिचर बना हुआ है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है ना।
यहाँ पे होता नेक्टर, जब भी कोई इंसेक्ट आता है तो ये लिड क्या हो जाता है, बंद, और इसके अंदर आने पर ये अपने डाइजेस्टिव एंजाइम छोड़ता है, जिससे क्या हो जाता है, ये मर जाता है या खत्म हो जाता है। ठीक है, चलो अब इसमें देखो एक चीज और बच रही है, इसको जरूर देख लीजिएगा, ये कई बार आपके पीटी में भी पूछी गई है। हम बात करते हैं, देखो मैं आपको यहाँ पे लिख लिख के बता देता हूँ, वो क्वेश्चन करता पीटी में, बोलता बताओ हाइड्रोफाइट, तो ये तो आप अब आप बता ही देंगे, हाइड्रो का मतलब होता है पानी। ऐसे पौधे जो कहाँ पे उगते हैं, आवास के आधार पर, on the basis of habitat. Plant का हमने क्या किया, क्लासिफिकेशन किया, पौधों का हमने वर्गीकरण यहाँ पर किया है, इन्हें कहा जाता है हाइड्रोफाइट कहा जाता है। अगला देखो, दिखाई दे रहा हीलोफाइट, देखो हीलोफाइट, ऐसे पौधे जो कहां पर उगते हैं, ये कीचड़ में उगते हैं, इन्हें कहा जाता है क्या, मैं एक साथ लिख देता हूं तीनों को तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। पहला कहलाता है हेलियोफाइट, दूसरा कहलाता है हेलो, और तीसरा कहलाता है कौन सा, हीलियो। नाम एक से लगते हैं, अंतर थोड़ा थोड़ा सा है। देखो आप, कल ही चर्चा हुई थी हेलियो, मैं याद आ रहा है, हेलियो जहां भी शब्द मिल जाए इसका मतलब होता है सूर्य। ऐसे पौधे जो तेज प्रकाश में उगते हैं इन्हें कहा जाता है क्या, हेलियोफाइट कहा जाता है। सर तो फिर हेलो किसे बोलेंगे? हेलो जो शब्द आया है किससे, ग्रीक भाषा के शब्द हेल्थ से, इसका मतलब ही होता है सी सॉल्ट। इसका मतलब भी आपको देखने को मिलेगा क्या, सी सॉल्ट या समुद्री लवण। तो ऐसे पौधे जो कहां पर उगते हैं, सलाइन वाटर में। ऐसे पौधे जो लवणीय मृदा में उगते हैं इन्हें कहा जाता है क्या, हेलोफाइट। और हीलोफाइट कहां पर, इसमें एग्जाम्पल आप रखिएगा एक साथ लोटस, नम जमीन में कीचड़ में उगने वाले पौधे। सो वो पीटी में क्वेश्चन करता है, हेलियोफाइट कहां पर उगेगा, हीलोफाइट कहां पर उगेगा और हेलियोफाइट कहां पर उगेगा। तो मैं तीनों को एक साथ यहां पे एक्सप्लेन कर दिया ताकि आपको याद रहे। ठीक है, चलो अगला देखो क्या लिखा है, ऑक्जेलोफाइट। सर इसको हम कैसे याद रखें, ऑक्जेलो, देखो ऑक्जेलो को याद रखो आप ऑक्जेलिक एसिड से, ऑक्जेलिक अम्ल से। तो ऐसे पौधे जो कहां पर उगते हैं, अम्लीय मृदा में उगते हैं, तो इसे बोला जाता है क्या, इसे कहा जाता है ऑक्जेलोफाइट। तो आपको याद भी हो जाएगा, हिंदी में बोलते हैं क्या, अम्लोद्भिद पौधे, मगर हिंदी में कभी भी आपसे नहीं पूछेगा वो कि भाई ऐसे पौधे जो अम्ल में उगते हैं, सबको पता अम्लोद्भिद है, नहीं पूछेगा वो, उसको देवनागरी में लिख के आपसे पूछेगा ऑक्जेलोफाइट।
तो उसको आप याद रखेंगे किससे, ऑक्सैलिक एसिड से आप इसे अच्छी तरीके से याद रख पाएंगे। देखो अगला बात करते हैं साइक्रोफाइट, दिखाई दे रहा है साइक्रोफाइट। साइक्रो का मतलब यहां पर होता है लो टेम्परेचर, ऐसे पौधे जो कम तापमान में उगते हैं इसे कहा जाता है क्या, साइक्रोफाइट कहा जाता है। दिखाई दे रहा, ऐसे पौधे जो कहां पर उगते हैं, कम तापमान में उगते हैं, इन्हें बोलते हैं क्या, साइक्रोफाइट कहा जाता है। अगला हेलोफाइट तो अब मैंने बता ही दिया, हिंदी बोलते हैं लवण में उगने वाले पौधे, ठीक है, इसके ऊपर चर्चा मैंने आपके साथ कर ही दी है। हेलोफाइट, साइक्रो का मतलब याद रखना लो टेम्परेचर, कम तापमान में उगने वाले, सीधे सीधे क्वेश्चन करता है वो। अगला देखो लिथो, जहां भी आपको शब्द मिल जाए लिथो, लिथो का मतलब होता है चट्टान। आपने एक तकनीकी सुनी होगी लिथोट्रिप्सी, सुना है? किडनी से क्या करना, पत्थर को अलग करना, स्टोन को अलग करना। तो जहां भी लिथो शब्द मिल जाए उसका मतलब क्या, स्टोन। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं देख सकता हूं, ब्रायोफाइलम, हिंदी में से बोलते हैं पत्थर चटा कहा जाता है, पत्थर पे उगने वाला पौधा। अगला देखो सामोफाइट, दिखाई दे रहा है सामोफाइट, कहां पे उगने वाला, रेत में उगने वाले पौधों को बोलते हैं सामोफाइट कहा जाता है। बहुत बहुत काम के हैं ये। देखो अगला है देखो चरसोफाइट, देखो कुछ लोग करसो पढ़ते हैं, मैं चरसो पढ़ता हूं उसको, C H E R S O, चरसो। तो देखो चरसो ऐसा लग रहा है चरना, चरसो ऐसा लग रहा है कैसा चरना। तो चरना गाय भैंसों को कहां पे चराते हो, बेकार भूमि पे चराते हैं भाई, खेत में थोड़ी चराएंगे, फसल लगी जहां पर। तो बेकार भूमि पर उगने वाले पौधों को बोलते हैं क्या है, सख्त भूमि पर उगने वाले पौधों को बोलते हैं चरसोफाइट। नॉन टेक्निकल है मगर लंबे समय तक याद रहेगा आपको। वो क्वेश्चन करता कि चरसोफाइट उगते हैं, चार पांच ऑप्शन देगा आपको वो, पीटी में ही क्वेश्चन बनते हैं यहां से। अगला देखो इरिमोफाइट, कल ही मैंने आपको बताया था, या तो बोल दो जीरोफाइट या बोल दो क्या इरिमोफाइट, कहां पे, डेजर्ट में उगने वाले पौधे, ठीक है। सबाना में जो उगते हैं इनको बोलते हैं साइलोफाइट कहा जाता है, ठीक है। और स्क्लेरोफाइट कहा जाता है, तो झाड़ियां जो होती हैं इन्हें कहा जाता है स्क्लेरोफाइट कहा। तो ये था यहां तक प्लांट क्लासिफिकेशन, जहां पर वनडे और स्टेट पीएससी भी ढेर सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये सारे क्वेश्चंस वो इंग्लिश में ही पूछता है, हिंदी में क्यों नहीं पूछता मैंने आपको रीजन यहां पे बता दिया। चलेगा, तो क्लास कैसी लगी आपको, मुलाकात करेंगे हम अगले सेशन में इसी में।